तो आगया हमारा next chapter जो कि है flow of control यह बहुती interesting chapter है अब इसमें जो चीज़े हैं if else और यह जो loop पाली चीज़े हैं यह बहुती जादा important चीज़े हैं programming में अब यह तुमने नहीं किया तो फिर तुम कोई धंका program बना ही नहीं पाऊगे अब तुम क्या करोगे सिर्फ print करोगे input ल समझना इसको और अगर अच्छे से समझ में आ गया तो future में बहुत काम आएगा तुम्हारे तो शुरू करते हैं introduction से introduction तो introduction में क्या था? introduction में यह आता है कि हम इस chapter में पढ़ने के आवाले हैं अगर हम बात करें if statements की तो इनमें क्या होता है हम अपने program में कोई condition डालते हैं और अगर वो condition सही हो रही है तो फिर उसके अंदर कुछ code लिखते हैं और वो code चल जाता है और अगर वो condition also हो रही है त what conditions पर क्या करते है कि कि सी चीज को 100 और 5 और हमारे जितना मनो उतने बार कर वा सकते है और उसके अंदर हम अलग अलग performance ओ अलग अलग चीजे perform कर सकते है तो अब देखो यहा पर हमें पहले जाना है statements के बारे में तो Python में किन types के statements होते हैं, Python में total 3 type के statements होते हैं, कौन-कौन से, बहुत simple है, empty statement, simple statement और compound statement, ठीक है, आपर मैं लिख भी देता हूँ, अब एक एक करके हम देखते हैं कि यह क्या होते हैं, तो empty statement, सबसे पहले empty statement में आता है, empty statement क्या होता है, कुछ नहीं, हाँ, जिसका मतलब होता ह है, कुछ नहीं, ठीक है, मतलब, अगर मैं अपने program में कुछ ऐसी एक line लेखना चाहूँ, जिसका मतलब कुछ नहीं है, लेकिन वो फिर भी एक valid line है, Python में, तो वो हो गया यह कोई output नहीं दे रहा है, ठीक है, तो इसका क्या मतलब है, इसका कोई मतलब नहीं है, यह बस ऐसी लिखा हुआ है, तो तुम सोच रहे होगे कि यह दिया क्यों होगा है, हम इसे use कहा करेंगे, तो देखो, यह हमारे programming की जो process है, उसको थोड़ा सा efficient बनाता है, जैसे कि अगे मैं कुछ और code लिखना, continue करना चाहता हूँ, तो वहाँ पर मैं यह pass, इस keyword का use कर सकता हूँ, ठीक है, यह statement भी है, तो इसका मैं use कर सकता हूँ, ताकि मेरे को कोई error ना आया, और मेरा program जो है, अगर मैं अभी test करूँ, तो वो चल भी जाए, ठीक है, अभी तुम देख हाँ, तो यह चीजे जो है, यह हमारी है, simple statements, अब compound statements क्या होता है, compound statements हमारे वो statements होते है, जिनमें हम blocks का use करते है, indentation का use करते है, इनमें यह आ जाते है, हमारे if, else, और यह जो loop वाले जो चीजे है, या फिर function बनाना हो गया, वो सारे चीजे जो है, वो compound statements में आती है, और class भी एक होता है, तो वो अभी तुम्हारे syllabus में नहीं है, तो तुम्हारे syllabus में जो है, वो मैं बढ़ा रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें कुछ extra ग्याम देते रहूँगा, तो compound statement में क्या-क्या होता है, compound statement में एक header होती है, और उसकी एक body होती है, ठीक है, अगर मैं simply तु मैं अगर यहाँ पर लिखता हूँ कि one अगर बड़ा है, जीरो से, ठीक है, तो फिर क्या करो, print, hello, और print, क्या प्रिंट, चलो सिर्फ प्रिंट नहीं कराते है, कुछ और भी कराते है, यहाँ पर कुछ assign कर देते हैं, यहाँ पर error क्यों आ रहा है, sorry, यहाँ पर तुमने यह string में डाला ही नहीं है, क्या यार, हाँ, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं कुछ all lines लिख देता हूँ, a मैं मैं 3 कर देता हूँ, b मैं 4 कर देता हूँ, print करवा देता हूँ, a plus b, तो यहाँ पर मैं कुछ भी बेकार सा काम करवा रहा हू और माल लेते हैं कि इसके उपर कुछ Lines के code है बने फिर लिख लेते हैं चलो, जब अबढ़ा नहीं करना चाहिए, क्या लिखे हैं यहां पर.. यहां लिखे हैं.. क्या लिखे लोबरी, क्ली लिखेए ...... चलो यहां पर भी कुछ ना कुछ.. हम कि वैडियेबल में कुछ ही असाइन करी देते हैं जैसे कि नेम में यहां राज में लिख दिया हमाने ठीक है और फिर क्या यह लिखने के बाद माल लेते हैं इसके नीचे भी कुछ कोड है यहां पर जैसे यहां पर मैं लिखता हूँ लिखता हूँ तो मैं यहां पर नीचे कुछ काम करवा रहा हूँ और बीच में मैंने एक Compound स्टेप्मेंट डाल कर रखा हूँ प्रेंट यह पर देख सकते हो अब यह हम कैसे कर रहे है कि यह पूरी की पूरी इसकी बाड़ी है क्योंकि यहां पर यह जो चीजे तो तुम्हें दिख रही है यह जो चीज है इतने चार स्पेसे हैं ठीक है यह अगर तुम अपने कीबोर्ड में सिंपली टाब प्रेस करो तो भी आजा और यह सारे लाइन जो हैं वह एक ही इंडेंटेशन में हैं मतलब कि अगर मैं यहाँ पर पीछ में कुछ एक और इंडेंटेशन लगा कर दूँ ठीक है तो यह अलग चीज हो जाएगी ठीक है तो अभी मैं क्या कहना चाहरा हूं कि यह सारे के सारे सेम लवल के ठीक है समझ के आगे पढ़ते हैं और यह पर यह तुम्हें याद रखना है कि हम जब भी हैडर फाइल लेते तो उसके बाद एक कोलोन भी देते हैं अब नेक्स टॉपिक क्या है नेक्स टॉपिक है मेरे पास स्टेटमेंट फ्लो कंट्रोल अब स्टेटमेंट कैसे चलता है है जब को पता है है स्टेटमेंट जब लो सिकमेंश में चलता है फैले यह स्टेटमेंट चेक होगी और इधर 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 तेक है ऐसे होता है यह होता है स्टीपंच और क्या चीज़ते ह不知道 छे settings क्रूच sequence होता है sequence मैंने तुम्हें बता दिया sequence क्या होता है simply अगर कोई program हम देख लें आपर चलो कोई भी program में क्या होता है कि एक-एकर के चीजे एक-एकर के lines चलते हैं ठीक है वो sequence हो क्या है अब उसके बाद आता है selection selection यह नहीं क्या if statements हमारे पास जो होते हैं यह सारे और हाने क्या कहते हैं हम कहते है selection statements इसमें क्या होता है कि अगर अंदर वादी value सही है मतलब true return कर रही है तो ये सारी चीजे चल जाएगी और अगर ये false return कर रही हैं तो ये सारी चीजे नहीं चलेघी और इसके बाद direct यह statement चलेगा तो यह होता है selection समझ है क्या होता है sequence और क्या होता है selection और उसके बाद रर चीज क्या होता है एक और चीज है iteration, iteration याchau reputation your jobs तूm puedo repetition Iteration or loops यह इक ही चीज है इन में क्या होता है चलो इनका इंन هिक example देता हूं सिंपल सा लूप बना लेते हैं एक कांग करते हैं यहां पर मैंने शुरू में ए में वन असाइन कर दिया अब मैं आपर लिखता हूँ वाइल का मतलब क्या होता है वाइल का मतलब होता है जब print a अब ये क्या कर रहा है इसका तो कोई effect पढ़ नहीं रहा है क्योंकि नहीं कुछ चीज हमें print करके दे रहा है नहीं चीज कोई input ले रहा है और नहीं कोई इसका फर्क पढ़ रहा है तो जो फर्क पढ़ रहा है हमारे code में वो इसका फर्क पढ़ रहा है तो क्या है यहाँ पर शुरू में A में 1 जा रहा है फिर जब तक यहाँ पर condition में लिखा हुआ है जब तक A जो है वो 10 से छोटा है तब तक print करते जाओ A को A में क्या है 1 और यह तो हमेशा सही हो जाएगी प्रिंट होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी यहाँ पर अगर मैं तुम्हें इसे run करके दिखा हूँ यह देखो, यह चल रहा है ठीक है तो मैं पता नहीं चल रहा होगा लेकिन यह continuously चल रहा है और नीचे आते जारी है इसकी values तुम देख सकते हो अगर मैं इसको ऐसे सेलेक्ट करने के कोशिच करूँ तो मैं नहीं कर पा रहा हूँ इसका मतलब क्या है कि नीचे एक एक करके values आते जा रही है अब मैं तुम्हें अच्छे से दिखे तो उसके लिए क्या करता हूँ अब पर प्रेंट के बाद में end statement लगा देता हूँ ठीक है अब तो मैं अच्छे से दिखेगा यहां पर अगर मैं अभी रन करो तो तो अच्छा यह भी खतम ही नहीं हो रहा है इसको में को खतम करना है तो उसलिए control c दपाता हूँ यह खतम हो गया यह पिछला वाला ही चल रहा था ठीक है अभी इसको चलाने के लिए फिर से मैं run करता हूँ इसको देखो अभी तुम्हें दिख रहा होगा अभी प्रॉब्लम हारी होगी लेकिन फिर भी समझ आ रहा होगा कि यह बढ़ी रहा है ठीक है तो यह खतम नहीं हो यह 9 टाइम्स चलेगा इसी अभी तक यह भी बंद नहीं हुगा इसको बंद करते हैं यह पिछला वाला बार बहुल जाता हूँ मैं ठीक है हाँ यह तो यह 9 तक चल रहा है ठीक है तो यह होता है लूप मैंने बस तुम्हें इसकी शकल दिखाए अभी कोई बात मीं तुम्ह सब्सक्राइब आस नहीं और अच्छह से सुम्झाओंगा तो में यहाँ पर मैं फाल तो तो बैठाऊ हूं तो हम अभी क्या पढ़ रहा थे हम पर से स्टेटमेंट फ्लो कंड्रोल क्या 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 देंखा हमने इसमें सीक्वेंस देखा सिक्वेंस मतलब क्या जो एक एक करक मैं loop बोलूँगा ठीक है तो loop में क्या होता है कि कोई condition ले लो जब तक वो condition सही है तब तक चलाते जाओ चलाते जाओ चलाते जाओ या फिर कोई ऐसा भी होता है कि हम एक range function का use करता है खेर वो आगे की बात है चलो ठीक है अब आता है हमारा if statement प्यारा सा if statement if statement क्या कहता है if मतलब अगर तो देखो if में क्या हो जाए कि पहले हम if लिखते हैं if का मतलब होता है अगर और उसके बाद condition लिखते हैं ठीक है इसके अंदर sorry condition लिखते है spelling गला था क्या c-o-n-d-i-e-t-i-o-n-s-i-t-o-n condition लिखते हैं उसके बाद फिर colon देते हैं और उसके बाद फिर statement one फिर उसके बाद नीचे जाके statement क्या फालतो time वाइस कर रहा हूं statement two ठीक है ऐसे लिखते हैं तो और उसके बाद जो काम है यहाँ पर करवाओ ठीक है और यहाँ पर भी उपर में जो भी काम करवाना है करवाते जाओ ठीक है तो यह basic चीज़े होती है if में क्या होता है if पहले लिखना होता है उसके बाद फिर condition देनी होती है फिर एक colon देना होता है ताकि हम बता सकते कि अब यहाँ से इसकी body शुरू हो रही है और indentation के अंदर यहाँ भी indentation लगा हुआ है यहाँ भी indentation लगा हुआ है तो indentation के अंदर statements लिखने होता है जो हमें चलाना है ठीक है कहाँ पर चलाना है इस statement के सही होने पर चलाना है बस समझा गया यह था if अब मैं तुम्हें if के perspective में चलो एक example बनाते है मतलब एक program बनाते है चलो अभी हम क्या करेंगे कि अभी हम user से एक number input लेंगे और फिर हम user को यह बताएंगे कि तुमने जो number enter किया है वो positive है या negative है तो उसके लिए एक program बना एक नया file बना लेते हम integers.py ठीक है तो चलो है हम यहाँ पर अब वो उस program को लिखते है क्या लिखना है पैदा हम user से number input करवाने वाले तो num नाम का एक variable लेते हैं और user से input लेंगे तो यह integer type का होने वाला है इसलिए यह int और उसके अंदर input function के अंदर हम यहाँ पर prompt डालने वाले है enter a number ठीक है और यहाँ पर तुम एक चीज़ notice करो कि यहाँ पर जब मैं अपना prompt डालता हूँ हमेशा तो आपर तुम एक चीज़ notice करो मैं आपर पहले एक space डालता हूँ फिर एक colon डालता हूँ उसके बाद एक और space डालता हूँ आगे बढ़ते हैं, अब क्या कर रहा है हम, अब क्या करना हम है, अब हमें ये चेक करवाना है कि जो नंबर है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है, तो उसके लिए पहले हम क्या करेंगे, इफ कंडिशन लगाएंगे, ठीक है, और उसके बाद, इफ के अंदर कंडिशन में हमें लिखना है कि कौन सी कंडिशन होगी, जब हमें पता है लिए जो नंबर है वो पॉजिटिव है और फिर नेगेटिव है, देखो, जीरो से बड़ी हुई तो फिर पता है कि वो पॉजिटिव है, जीरो से छोटी हुई तो नेगेटिव है, और जीरो है तो वो नहीं positive है और नहीं negative है ठीक है तो चलो इसको बनाते हैं अगर num जो है वो बड़ा हुआ किस से 0 से ठीक है तो यहां column देंगे और फिर यहां पर से print करवाएंगे क्या print करवाएंगे number is और यहां पर क्या लिखवाएंगे इसको positive ठीक है पॉजिटिव ठीक है या फिर हम इस जगह पे number के जगह पे डारेक्ट उसका number ही enter करवा सकते हैं मतलब लिखवा सकते हैं महानलों उसने 9 लिखा हुआ है 9 लिखा हुआ है तो यहां पर लिखा हुआ आएगा कि अब मुझे नेगेटिव का देखना है ठीक है तो इसको मैं कॉपी कर लिता हूँ ठीक है और मुझे अब इंडेंटेशन से बाहर निकलना है क्योंकि मैंने इफ का जो काम है वो खतम कर लिया अब बाहर में एक और इफ लगाता हूँ मैं नंबर जो है वो जीरो से छोटा हो गया तो नंबर इस यह हो जाएगा नेगेटिव ठीक है और अगर जीरो हुआ तो नहीं पॉजिटिव होगा नहीं नेगेटिव होगा तो भी लिख देते हैं ठीक है यहां तक मैंने अपना प्रोग्राम कंप्लीट कर वा लिया अब जारा में इसे रहन करके दिखाता हू अब यह माइनस एट कर देते हैं नेगेटिव बोल्ड रहा है और जीरो भी लिखके देख लेते हैं चलो अब यहां पर मैं जीरो लिखता हूँ जीरो जीरो पॉजिटिव नौड नेगेटिव ठीक है चलो ठीक है तो यानि कि यह हमारा इस स्टेट्मेंट इस तरह से काम कर रहा है हमने यह समझ लिया अब अगर इसको साइड में रखे तो मेरे पास तुम्हारे लिए एक और प्रोग्राम है उसमें तुम्हें क्या करना स्टिव हैं एंपर क्या प्रोग्राम के नानाम रहा हम इढ़ suggest does by अब यहां पर लिखते हैं प्रोग्राम शुरू करते हम तो यहा पर मैं सबसे पहले इसे इंपोड लूँगा A is equals to और यहां पर हम हैं इंटीजर टाइप में पूप क्योंकि अगर मैं इंटीजर Janeiro तो वो तो पता ही है कि वो नंबर है ये अन्बहर में निथद नहीं है कि टिक है कि मैं पर यहांपर ने लूंगा यहां पर मैं स्ट्रिंग के SOLE रखना की स्टेमिटा ? या फिर अगर तुम्हें जादा मेनत करने का शॉक है तो तुम्हें यहाँ पर str लिख दो ठेक है और उसके बाद इंपुट और फिर अंदर लिखो अब हम क्या करेंगे अब हम चेक करेंगे घ तो इन जो के वाद में क्डिशन पर अमने लिखा यह ठीक है यह लिखावाना चाहिए यू एंटर्ड अ डिजिट ठीक है अब इफ के ऊपर इफ में जो कंडिशन वो तो हमने लिखा ही नहीं तो क्या कंडिशन होना चाहिए डिजिट के लिए या तो वो 0 से बड़ा हो या एकवल हो या फिर वो मतलब या फिर नहीं और मतलब कि दो कंडिशन से इसे साटिस्वाय करनी होगी या तो वो 0 से बड़ा या एकवल हो और 9 से एकवल हो या फिर छोटा हो ठीक है यहीं इंटर्वल होता है यहीं होता है चलो फिर तो a is क्या लिखेंगे यहाँ पर greater than equal to 0 and a is smaller than equal to 9 ठीक है अब देखो यहाँ पर तुम्हें लग रहा होगा कि यहाँ पर मैं and क्यों लिख रहा हूँ ठीक है शायद कुछ को doubt हो रहा होगा तो यहाँ पर तुम्हें दिखनी रहा लेकिन यह और है ठीक है यहाँ पर बीच में एक और है क्यों है क्योंकि यह क्या कहना चाहरा है कि a य 9K या फिर equal 9K तो यहां पर मैं इसे run करके दिखाता हूँ तो मैं यहां पर मैं enter रहता हूँ 6 तो यह क्या हो रहा है यह इस not supported between string and int तो मैंने int कहां लिया है तो यहां पर मैंने क्या किया हुए देखों यहां पर मैं string में input ले रहा हूँ यहां पर मैं लिख लेता हूँ 6 तो you entered a digit अब यहां पर मैं इसके जगा पर a लिख देता हूँ a लिखने पर क्या आएगा a लिखने पर कुछ नहीं आ रहा है अचा यहां लिखने पर यहां पर हमने कुछ डाला ही नहीं है अगर यह condition सही हो तो यह चीज़ चल जाएगी लेकिन गलत हो तो क्या उसके लिए तो हमने कुछ डाला ही नहीं है तो यह था if statement अब आगे क्या है अब आगे है if else statement और उसके बाद if else statement और उसके बाद फिर nested if तो जलदी जलदी खतम करते हैं if else हो गया sorry if else नहीं हुआ है तो if else करते हैं अभी यह c में कर लेते हैं ठीक है तो else का मतलब क्या होता है कि अगर उपर वाली condition सही नहीं हो तो तब क्या करना है ठीक है तो यहाँ पर हम बनाएंगे sorry else, else में else लिखते हैं ठीक है if की जो body को तुमने पता कर ली क्या होता है अब else लिखते हैं और else में कोई condition लिखने के जरूद नहीं होती है क्योंकि else का मतलब ही होता है कि अगर उपर वाली चीज सही नहीं हो तो आगे अब यह काम करो else क्या करो else print कर दो not a digit ठीक है यह लिख दिया मैंने अब मैं आप पर f लिखता हूँ not a digit यह लिखा हुआ आ गया ठीक है तो यह था else का काम अब मैं चाहूँ तो मैं इस पर भी edit कर सकता हूँ यहाँ ठीक है तो यहाँ पर जिसे कि तीन कंडिशन्स मैंने डाली हुई थी कि मैं आपर पता करना था कि नंबर जो हमने डाला है वो positive है या negative है या फिर 0 है ठीक है तो यहाँ पर मैं देखो यही तिनों conditions हो सकती है इनके अलावा कोई condition हो सकता है क्या या तो वो 0 से बड़ा होगा या तो वो 0 से छोटा होगा या फिर वो 0 होगा ठेक है तो और कोई condition नहीं बन सकती ठेक है तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर एक काम करता हूँ इनको मैं हटा देता हूँ यहाँबर और अब मैं बस तो सी यह बता दा कि तुम्हारा जो number है वो positive है या positive नहीं है यहाँ negative के बात नहीं कर रहा हुँ इसमें 0 भी इंक्लूट हो जाएगा तो तुम्हारा नंबर जो वो positive है या positive नहीं है तो इतना तक हमें क्या कह के दे रहा है कि तुम्हारा number positive है और अगर यह condition सही नहीं हुई तो यहां पर हम इंटेशन के बाहर आके else लगाऊंगा और else के अंदर में print करके लिखाऊंगा इसे कि number जो है तुम्हारा वो not positive है not positive ठीक है इसे इंट करूँगा आगर मैंने 5 लिखा यह positive बता रहा है और अगर मैं आप पर minus 5 लिख दूँँ तो यह minus 5 is not positive यह लिखा गा रहा है समझ गे तुम else का क्या काम होता है अब क्या मेरे पास अब मेरे पास है if elif ठीक है अब if और elif का काम क्या होता है तो यहाँ पर बहुत लोग confused होते हैं आपर मैं बहुत एक important चीज़ बताने वालो तुम्हें इस चीज़ को तुम ध्यान से सुनो क्या है वह important स चीज तो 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 तुमें यहाँ पर एंट कर रहा है क्या कर रहा है कि हम यहाँ पर हम चेक कर रहा है कि हम जो पॉसिटिव है negative है अब मैं यहाँ पर इस चीज़ को अगर हटा दूँ ठीक है और मैं आपर मैंने अभी क्या लिखा हुआ था है यहाँ पर number जो अगर 0 हो तो इसके जगा पर else करवा देते हैं ठीक है इसके जगा पर यहाँ पर मैं else कर देता हूँ क्योंकि इन दोनों के condition के अलावा और कौनसी condition बच रही है ठीक है नमबर या तो बड़ा होगा या तो छोटा होगा या तो 0 होगा equal होगा ठीक है तो 0 इसके जगा पर हम यहाँ पर else कर देते हैं और इसका मतलब ही यही हुआ कि जो आखरी condition है ठीक है दोनों णगर सचना हो तो आकरी condition कान सी है वो चीज स़ह हो जाया ठीक है तो अब यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर क्या होगा इफ reduces ऊसके पाद your अगर बढ़ा है 0 से तो यह हो जाएगा और अगर support यह तो इे हो जाएगा और अगर तुम दो चीजे लिखे हुए आ रही है 6 is positive और 6 is neither positive nor negative ये क्यों हो रहा भाई? ये तो नहीं होना चाहिए तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि ये जो else होता है वो अपने से पहले वाले if के लिए ही होता है सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये जो else है वो इसके लिए भी है यानि कि अगर ये condition ना चले तब ये चल जाए ठीक है? तो ये जो चीज है वो सिर्फ इसके लिए है अपने से पहले एक के लिए है else जो है वो अपने से पहले वाले if के लिए ही होता है ठीक है? तो अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये चीज चल जा रही है ठीक है? नमबर जो है वो positive है print हो गया नमबर positive एंटर किया तुमने अब नीचे जो है वो एक चीज है दोनो if और else ये दोनो दो जिसम एक जान है तो यहाँ पर क्या हो रहा है? कि पहली वाली जो condition है ये नहीं चल रही है तो obviously दूसरी वाली चल जाएगी ठीक है? तो इसलिए यहाँ पर ये print हो जा रहा है इसलिए ये problem हमें face करनी पड़ रही है तो अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ? अब मैं तुम्हें क्या बताने वाला था? अलिफ के बारे में अलिफ का मतलब होता है else if मतलब की जैसे की तुम कभी-कभी सोचते हो की ये नहीं तो वो सही वो नहीं तो वो सही और ये भी नहीं तो वो सही मतलब कोई भी नहीं तो वो सही ऐसा तुम कभी-कभी सोचते हो अब पता नहीं मुझे कि तुम में किस sense में सोचते हो इस तीज को लेकिन ठीक है तो यहाँ पर भी मैं तुमें if, elif और else का concept बताने वाला हूँ तो वो हम कैसे करेंगे तो यहाँ पर मैंने जो else डाला हुआ यहाँ ठीक है तो वो मैं क्या कहा रहा हूँ अब मैं पहले अले में run करके दिखाता हूँ यह काम कर रहा है नहीं मैंने 6 डाला था, चलो फिर से 6 डालते हैं देखो 6 is positive हो रहा है, काम कर रहा है, अब मैं बताता हूँ यह कैसे कर रहा है elif का मतलब होता है, देखो पहले यहाँ पर if में check किया क्या हुआ, सही हुआ, नहीं हुआ, फिर आगे गया, तो alif का मतलब होता है, कि अगर ये condition नहीं चली, तब इस पर आओ, ठीक है, बस अगर ये चली गई, ये चल गई, ठीक है, तो फिर तो if का पूरा body खतम हो जाएगा, अगर if सही हो गया, तो नहीं ये alif को चुलेगा, नह कि अगर ये नहीं चला, यानि else if, अगर ये चीज जो है, वो नहीं चली, तो फिर, क्या ये चीज सही है, और अगर ये चीज सही है, तो ये print करा दो, और यहाँ पर उसके बद हमने else लिख दिया, else में कोई condition नहीं है, मतलब कि, इस condition और इस condition को छोड़ के बाकि जितनी भी possibilities बन रही है, उसमें ये आजाए, ठीक है, तो ये काम है, अगर मैं आपर अब zero लिखू, तो तुम्हें पता है कि, या तो number zero से बड़ा होगा, या तो zero से छोटा होगा, या zero के equal होगा, number के बड़े होने के लिए हमने कुछ doubt दिया, ठीक है, number के छोटे होने के लिए भी हमने लिखाया, लेकिन number के zero होने पर कुछ नहीं लिखाया, तो साहीर सी बात है, else का मतलब यही है, कि number हमारा zero हो, और मैं आपर अब zero डाला, ठीक है, तो ये हमारा जो program है, वो आराम से चल गया, तो ये काम था, अब ऐसा नहीं है, कि हम elif सिर्फ एक बार use कर सकते हैं, अपने program म ठीक है, इसमें क्या था, कि हमने बस एक ही बार काम पड़ रहा था, इसलिए हमने एक ही बार use किया है, चलो मैं तुम्हें अब एक और program मना के दिखाता हूँ, जहाँ पर मैं तुम्हें elif multiple times use करके दिखाऊँगा, चलो तो मैं आपर एक ऐसा program बनाने वाला हूँ, जहाँ मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं आपर ये करना चाहता हूँ, कि मैं simple calculator बनाना चाहता हूँ, जहाँ पर मैं पहली value user से input लोगा, दूसरी value भी user से input लोगा, और फिर मैं ये user से input लोगा, कि तुम perform क्या करना चाहते हो उसमें, क्या तुम उसमें addition करवाना चाहते हो, क्या तु विजन, सब्ट्रैक्शन, चाहते क्या हो, ठीक है, तो और ये चीज़ वो करके दे, और में को रिजल्ट निकाल के दे, ठीक है, तो ये प्रोग्राम बनाना चाहता हूँ मैं, तो चलो ये लिखते हूं, तो उसके लिए सबसे पहले हम पहली वैल्यू लिख लेते हैं, निकाल दालूँगा, इनपूट फंक्शन के अंदर, मैं आपर फ्रॉंट लिखोंगा, क्यालिकोंगा, एंटर फर्स्ट वैल्यू, ठीक है, ये क्या कर रहो हूँ है, अब मैं आपर उसी तरह से, सेकंड वल्यू भी करवा ले तो हूँ, या आपर, सेकंड वैल्यू ठीक है, और य अब मैं क्या कराता हूँ, अब मैं यूजर से इनपूट करवाता हूँ, कि तुम करवाना क्या चाहते हो, ठीक है, तो और इसको मैं स्ट्रिंग में ही रखना चाहूँगा, इनपूट, एंटर, ओपरेशन, ठीक है, और ओपरेशन के अंदर, यहां पर मैं तुम्हें लिख करा लो, ठीक है, हम तो खाली बेटा है, हम करके देंगे, तो एंटर, यहां पर यूजर जो ओपरेशन करके देगा, लिखेगा कि यह कर दो, ठीक है, तो यहां पर देखो, चार चीज़े हैं, अब यहां पर क्या होगा, देखो, मैं पॉसिबिलिटीज कितनी बना रहा लेकिन मैंने भी बस इनको ही रखा है, ताकि हमारा प्रोग्राम जल्दी निपट जाए, और तुम समझ भी जाओ अच्छे से, तो चलो, अब मैं आपर यह लिखता हूँ, कि अगर O में प्लस गया, तो दोनों को प्लस करके प्रिंट कर दो, O में अगर डिविजन गया, तो फोन पर करना चाहो, तो पाइड्रोइड नाम का एक अप आता है, ठीक है, उसमें तुम प्रफॉर्म कर सकते हो, या फिर कंप्यूटर पर कर लो, तो चलो, अभी अगर तुमने कर लिया, तो फिर देख लेते हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इफ कंडि इफ कंडिशन इस, या फिर सम इस, ठीक है, क्या होना चाहिए, ए प्लस बी, सॉरी, ए प्लस बी, ठीक है, हो गया, अगर, और अगर, ये ना हो, डिविजिन हो, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अलिप लगाता हूँ, ठीक है, अब तुम्हें समझ में आ रहा हूँ, क्य कि मैं एक ही पूरी बाडी बना रहा हूँ, ठीक है, इन सब के लिए मैं एक बाडी बना रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं इफ, अलिफ, क्या यूज़ करूँगा, इफ, देखो, यहाँ पर मैं इफ के इसके लिए यूज़ करूँगा, फिर इसके लिए अलिफ, इसके लिए एल्स ठीक है तो यह पूरी एक बॉड़ी बन जाएगी इफ एलिफ एल्स की ठीक है तो यह बना रहे हूं तो यहाँ पर हम लिखेंगे एलिफ ए इस इकोल स्टू अगर एक इसके एकोल हुआ डिविजन के तो फिर डिवाइड करके दो प्रिंट दो डिविजन इस क्या है डिविजन क्या है डिविजन क्या है डिविजन ए बाई बी सॉरी मैं आपर एक गलती कर रहा हूं कि यहाँ पर जो ऑपरेशन है ठीक जो मैं सब्सक्राइब करना चाहां रहा हूं वो तो मैंने को मैं रखा है ना तो मैं आहं पर एक घ्रान हुआ недरो है ठीक है अब यहाँ पर एलिए वालिजे टीजार यह नीचे भिण होगी ठीके यहां पर में इससे yine to be again अब यहां पर हम एस वाला पार्ड लगा देते हैं यहां पर भी हम Random लगा के छोड़ सकते हैं ठीक है लेकिन चलो इसवाला बाड़ लगा देते हैं तकी में तुं नहीं पर से बता पांऀ रिओं कि यह होता है freaking करवा देता है print the last में क्या होता है subtraction subtraction is यहाँ पर मैंने difference नहीं लिखा क्योंकि difference में क्या होता है negative values नहीं होती है उसमें जो कुछ भी होता है वो positive में होता है तो difference नहीं लिखा है यहाँ direct subtraction लिख दिया है तो a minus b हो गया तो यह बन के आचुका है हमारा जो calculator है वो तो congratulations बहुत ही अच्छा प्रोग्राम बना लिया तुमने और अगर नहीं बना तो congratulations तुमने बहुत अच्छा प्रोग्राम समझ लिया तो चलो इसे run करके देखते हैं enter first value 5 second value 6 क्या करना है प्लस करना है 11 वह क्या calculator बना है उनने हाँ अब चलो एक और multiply to bina लिते है two into to को के से multiply करा है अब multiply करना है 16 अब एक काम करते है हम इसको harass करते हैं तो इसको harass कैसे करेंगे हम इसको harass करने के लिए मैं आपर कोई पहली value 2 डालूंगा दूसरी value 0 डालूंगा और division कराऊंगा 2 को 0 से divide कराते हैं और जब भी हम यह काम कराते हैं तो computer हमें गाली आदेता है तो फिर से चलो गाली खाने का काम करते हैं एंटर करते हैं और यह रही शामदर सी गाली चलो इसको अटाते हैं तो program काभी अच्छे तरीके से बन चुका है तो यहाँ पर मैं तुम्हें कैसे का सिखा रहा है यहाँ पर मैं तुम्हें if elif का concept बता रहा था अब आता है nested if इसमें क्या होता है nested if में क्या होता है कि if condition के अंदर पर भी कुछ if conditions होती है और उसके अंदर भी if conditions होती है ठीक है ऐसा होता है तो nested का मतलब भी होता है कि एक चीज के अंदर दूसरी चीज होगी और उसके अंदर कुछ और चीज होगी इस तरह से ऐसे करते करते अंदर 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 सॉरी तो nested if तो nested if समझाने के लिए मैं यहाँ पर एक और प्रोग्राम बना देता हूँ nested if dot py तो चलो मेरे को एक बहुत बेकार से example सुझ रहा है तो मैं समझाने के लिए लेकिन फिर भी मैं तुम्हें समझाऊंगा तो वो example यह है कि हमारे पास माल लेते हैं कि एक लड़का है अब हमारे पास कुछ दिन है मतलब week में जैसे seven days होते है तो sunday monday और Tuesday हमारे पास है ठीक है तो अगर sunday हुआ monday हुआ या फिर Tuesday ठीक है sunday monday या फिर Tuesday तो इसमें वो क्या कर रहा है वो dance कर रहा है sorry और यहां पर एक और चीज़ है कि तो वो sunday को किसके गाने पर dance करेगा माल लेते हैं कि वो sunday को honey singh के गाने पर dance करेगा ठीक है और monday को बाच्छा के गाने पर dance करेगा Tuesday को Tuesday को किसके गाने पर नचवाई इसको रफता ठीक है रफ्ता आगे गाने पर नाज़ेगा ठीक है वहीं अगर हमारा जो दिन है वो संडे मंडे ट्यूस्डे ना होकर क्या है Wednesday, Thursday, Friday है WTF और Friday है तो यहाँ पर क्या होगा वो गाना गाएगा ठीक है अब किसके गाने गाएगा अगर वो Wednesday हुआ हनी सिंग के गाने गाएगा ठीक है Wednesday, Thursday मान लेते हैं इस बार रफ्तार के गाने गाएगा ठीक है Friday मान लेते हैं बादचा ठीक है ठीक है अगर Saturday हुआ तो वो क्या कर रहा है Saturday को वो कुछ नहीं कर रहा है ठीक है तो यह प्रोग्राम बनाना है मैं देखो कितना गंदा प्रोग्राम मैंने सोचा है लेकिन फिर भी चलो बनाते हैं इसे यह मैंने पूरा का पूरा कमेंट में लिखा हुआ ठीक है मल्टि लाइन कमेंट है यानि कि इसका कोई इंपक्ट नहीं पड़ेगा हमारे प्रोग्राम में तो चलो शुरू करते हैं अब शुरू हम लोग कैसे देंगे पहले हम यूजर से इंपूट लेंगे कि तुम्हारा जो इंपूट दो की कौन साथ देना होज ठीक है उस पर एंटर करेगा डे तो सबसे पहले तो हम यह चुनेंगे कि वो डांस करेगा या फिर वो गाना गाएगा या फिर वो कुछ नहीं करेगा अग किस के गाने पर डांस करेगा या किस के गाने पर नाचेगा वो तो बात की बात है सबसे पहले हमें यह बताना है अपने प्रोगाम में कि वो डांस करेगा या गाना गाएगा या फिर कुछ नहीं करेगा ठिक है और इसके बाद हम यह बदाएंगी उसे कि अगर वो dance करेगा किस से गाने पर dance करेगा या तो sunday या monday या तो सब्सक्राम के अंदर या तो संडे या मंडे या ट्यूजडे ठीक है संड ठीक है संडे और यहां पर हम मंडे या फिर अगर यहां पर अब तुम सोच रहे हो कि मैं इतना लंबा क्यों लिख रहा हूं अगर मैं एक अच्छा प्रोग्रामर हूं तो मुझे काफी छोटे लाइन में ही काफी कम लिख काफी कम लिख के ही मुझे अपना प्रोग्राम कंप्लीट करवा लेना चाहिए ठीक है तो अभी मैं तुम्हें बताऊंगा तुमने गर डेटा हैंडलिंग पढ़ा हो मैं आप अभी चेक कर लेता हूं कि डेटा है इसके बाद है तो देखो इसके पहले का एक चाप्षिर था जो की था देटा हैंभग्लिंग उसमें तुम्हें पढ़ा हो तो असमें तुम मिलाओगा ठ्रिंस इאל निक्सरे अ्म हैं विस्ट इपाल इनके बारे में इंके बारे में निक्सरें मिला है और तो मैं इनका यूज करोंगा इस चीज को चोटा कर करते हूंु ठीक है यह दय नाम का वरियबल है और आपमें एक days नाम का वरियाबल बना ले ताओ तो यह एक मैं लृस्ट बना ले साओ और लिस्ट के अंदर मैं सब कुछ लो कर लिता हूं संडे ठीक है मंडे अब थोड़ा सा स्मार्टनेस तुम्हें दिखाना होगा अपने प्रोग्राम को छोटा करने में और सिंबल करने में टूस्डे वेंस्डे थुस्डे फ्राइडे और ये साटर्डे तो यह हो गया हमारे डेज और इस चीज़ को मैं हटाता हूँ तो यहां पर मैंने डेज डाल लिया ठीक है मैंने डेज डाल लिया तो एक काम करता हूँ मैं अब इन डेज को मैं तोड़ देता हूँ अलग अलग चीज़ों में जैसे कि मान लेते हैं कि इसको मैं एक सेगमेंट में मान लेता हूँ यह अलग सेगमेंट हो जाता है हमारा और अलग segment है ठीक है तो मैं इस list को थोड़ा तोड़ लेता हूँ ठीक है तो मैं इसे यहाँ पर खतम कर देता हूँ खतम कर दिया मैंने अभ यहाँ पर DAY 2 लिख देते हैं यहाँ पर DAY 1 लिख दिया मैंने यह अपर और यहां equal to देखे ठीक है यह हो गया और saturday हटाना हम यहां से चलो saturday हटा देते हैं और saturday हम बात में लिख लेंगे एक ही चीज है तो इसके लिए क्या ही लिस्ट बना है हम ठीक है तो अब यहां पर day यहां पर मैं इन का यूज करोंगा इन और नॉट इन तुम्हें बताया था मैंने membership operators होते हैं यह बस चेक करते हैं कि तुम्हारी जो यूजर ने एंटर किया क्या वो इन दोनों में से किसी लिस्ट में प्रेजन्ट है इन में अगर प्रेजन्ट है तो क्या होना चाहिए तो लिखा वो आना चाहिए क्या लिखा वाना चाहिए ही शुरू में हो क्या कर रहा है डांस कर रहा है ठीक है अब आगे की बात है hing pains है ठीक है तो आप उसके लिए यहां पर इस कंडिशन के अंदर मैं फिर से एक व कंडिशन लगा हूँगा तो आप मैं इस के अंदर में कंडिशन लगा वह कि अगर दिन जो है संडे उयँए तो फिर कौन सा सिंगर होगा, मंडे पिर geworden से किस तरह से तो यहां पर मैं लगा दिता हूं मैं मैं आ लिगता हूं इफ day equal to equal to sunday ठीक है तो क्या होना चाहिए print करना चाहिए क्या dedon honey sings ठीक है इलिफ ठीक है अगर उपर वाला नच ले तू नीचे वाला चलना छहिए संदे के बाद क्या मंडे तो तुम्हें जी बूंड़ी सारह से एक बाड़ी बनानी हो तो तुम एलिफ का यूज किया करो तो अगर मंडे हो तो मंडे को किसके गणे पर नाच रहा है? किसी को याद है क्यों? छोड़ो देखते हैं मंडे को बादशाह के लाने पर नाच रहा है बादशाह सांग अब यहाँ पर यह हो गया और अगर कोई और सिंगर है यानि की जैसे की संदे मंडे और फेर टूस्डेए हूं कि अगर इसके गाने नहीं नाच हा हूं तो else लिख सकते हैं हम यहापर ठीक है else का मतलब यह हुगा कि day का value है वो Sunday, Monday के अलावा क्या हो Tuesday हो ठीक है और इन में से ही क्यों होगा क्योंकि हम इन में से ही चुन रहा है क्योंकि यह days one के अंदर है और days one के अंदर क्या है Sunday, Monday and Tuesday और अगर Sunday नहीं हुगा यहां पर अब मैं आपर लिखता हूं सॉरी क्या ही लिख रहा हूं प्रिंट और प्रिंट के अंदर यहां पर मैं लिख देता हूं किया और किसमें नाचे गाई रफ्तार के गाने पर रफ्तारस संग्की अब मिलेको बनाना है क्या जाने कना वा अब मिलेको गाने का भनाना जाओ राधल से ширी अब नहीं अनुट कर लिख कर लिए और डे इंड्र को हटा कर लोगा ताकि यह इस लिस्ट में से च्थ stiff जड़ एंपर इस भी जड़ देता हूं शॉर्डी अलिफ कर लिता हूँ यहाँ पर अगर मैं इफ भी लिखूँ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन मैं चाहता हूँ कि दोनों में से एक ही चीज चले और चलेगी भी एक ही चीज क्योंकि कोई भी चीज यहाँ पर रिपीट नहीं हो रही है यह अलंग है पूरा यह अलंग है पूरा अगर बहुत अच्छा लख सकोँ तो फिर he sings ठीक है किसके गाने गार रहा है वो अगर संडे हुआ तो नहीं संडे, मंडे, ट्यूसडे की बात हो चुकी है अभी वेंस्डे, थर्सडे, फ्राइडे तो वेंस्डे तर्सडे और फिर यहाँ पर यह फ्राइडे ही चुनेगा क्योंकि यह तीन चीज़ है ठीक है डेस्टू के लिस्ट में ठीक है तो यहाँ पर क्या हो रहा है डे ठीक है तो वेंस्डे, थर्सडे और फ्राइडे हो चुका है है सिंग्स, हनी सिंग्स सॉंग, बादशास सॉंग और रफ्तार सॉंग तुम यहाँ पर नोटिस करो यहाँ पर वह क्या कर रहा है वह थर्सडे को रफ्तार का लाजा और तो यह हो चुक्त है और अगर देज बन यह लिस्ट में से कुछ कुछ ना हो और यह लिस्ट में कुछ ना हो तो फिर क्या बजा हमारे पास saturday ठीक है तो saturday को क्या कर रहा है कुछ निए तो यहाँ पर मैं लिख देता हूं उसके लिए यहाँ पर मैं else लिखूंगा और मैं यहाँ पर print करवाँगा कि रहारा है हूं ठीक है कै अब तुम यहाँ पर एक चीज देख रहे होगे यहां पर तम क्या देख रहे होगे यहाँ पर तुम इक चीज देख रहे होगे यहाँ पर आलीफ है उसके अंदर भी हमने if अब हमें कोछ और condition होता तो हमें उसके अंदर भी condition और लगानी परती फिर और कुछ condition ओता तो उसके अंदर भी condition और लगानी परती हमें, तो इस चीज को ही हम कहते है, nes ter if method if, ठीक है, तो यह nested if की body, देखो तो मैं यहाँ पर if के अंदर भी यह लगा रहे है हो हुआ है यहां तो कुछ नहीं है Saturday को यहां पर मैंने Wednesday किया हुआ है यहां पर T Capital है ठीक है सही है और उसके बाद फिर Monday का मैं आपर N Capital कर देता हूं शुरू वाली चीज़ें आपर मैं Capital कर देता हूं इसको Sunday कर देता हूं ठीक है और उसके बाद यहां वी इन चीजों को ऐसा कर देता हूं कि संडे मंडे ट्यूस्डे कि मैं पंडित की तरह क्यों साउंड कर रहा हूं अब यहां पर जड़ा चेक करते हैं तो अब मैं अच्छे से लिखूंगा ठीक है थोड़ी तमीज रखके तुमा लेते हैं आज फ्राइडे तो ही सिंग्स बादसाश स्वांग तो क्या फ्राइडे को वो क्या कर रहा है बाचा के गाने का रहा है और कुछ चेक करना है तुम् कर लिए ठीक है अब एक क्वेशन में तुम्हें देना चाहता हूं तुम्हारे बुक में भी होगा तुम देख सकते हो कि तुम्हें यह बताना है कि वह जो क्वाडरिक एक्वेशन होती है जो कि तुम्ने लास 10 पर पड़ा हुआ है ठीक है माइनस बी प्लस माइनस अंडर 2 बी स्कॉर मैंस 4 ओर अब two यह फार्मूला तुम्हें लगाते हो ठीक है तो यह फ्हquently तुम्हें लगाते हो और फिर तुम्हें लगे बनाना है और याद नहीं तो तुम्हें यह यूज कर सकते हो ठीक है यह प्रोग्रम में बनाना है और nested इफका इसमें यूज deserving हो चलो तो आगे बढ़ते हैं मैं क्या है? तो रेपीटिशन ओफ टास्क्स तो आगे बात करें क्या है क्या होती है smart दो आइलूप जिसमें जादातर हम हमेशा जादातर फार लूप का उस करने वाल है और कभी-कभी हम वाइल का भी उसके हैं लेकिन ऐसा होता है कि हम दोनों का उसका करके कोई भी काम करवा सकते हैं है रखता है हम वो उसको यूज करते है वहाँ पर ठीक है और एक अच्छा प्रोग्राम भई होता है जो कम जगा पर हो ठीक है मतलब जो कम लाइन का हो और ऐसा नहीं है कि बहुत कम लाइन का हो गया और उसने कुछ बहुत ही complicated सा formula लिख दिया जिसे कि पूरा सब कुछ साव हो रहा है मतलब हमें समझ भी आनी चाहिए मतलब readability भी होनी चाहिए और थोड़ा चोटा होना चाहिए और प्रोग्राम चोटा होना चाहिए और smart तरीके से लिखा होना चाहिए और अच्छा प्रोग्राम निकल कि हमारे पास आ देखो यहां पर तुम्हारे पास लूप में यह यह चीज़े हैं यहां पर भी नेस्टेट लूप से इसमें भी तुम्हारा दिमाग खराब होने वाला है तो उसको पढ़ने से पहले यहां पर हमारे पास एक इंपर्टन चीज़े जो कि यह रेंज फंक्षन अब रेंज फंक्षन क्या होती है क्या होती है तो इसे समझाने के लिए भी मैं एक प्रोग्राम बना लेता हूं देखो तुम्हारे लिए कितनी मैनत कर रहा हूं और तुम मेरी वीडियो शेयर भी नहीं करते तो चलो हम समझत हम यहाँ पर यूज करने बाले है अब यह कुछ arguments लेता है या तो तुम इसमें एक argument डाल सकते हो दो argument भी डाल सकते हो तीन argument भी डाल सकते हो सबका अपना अलग अलग काम होता है ठीक है तो यहाँ पर मैं इसे अब print करवाना चाहूंगा अब हम आपर क्या करते हैं रेंज के अंदर कुछ values डालते हैं मैंने क्या बोला था एक value डाल सकते हो दो वे डाल सकते हो ठीक है लेकिन एक तो क्या एक डाल नहीं है तो अगर मैं एक वेल्यू डालो जैसके मैं आपर लिक देता हो 5 तो पांच लिकने पर क्या आ रहा है तो डेखो कुछ numbers की GDP करके दे रहा है तो रेंज क्या करता है वो कुछ numbers हमें generate करके देता है जैसे कि मैंने यहाँ पर 5 लिखा तो वो क्या कर रहा है वो 0 से लेकर 4 तक यानि कि total 5 values generate करके दे रहा है मुझे सभी क्या रहा हूँ मैं ठीक है तो अब यहाँ पर जब हमने यह 5 डाला हुआ है तो इसका मतलब क्या हुआ है कि यहाँ पर 0 already लगा हुआ है तो जब यहाँ पर सिर्फ 5 लिखते हैं हम यहाँ पर कोई भी value बस एक value लगे डालते हैं तो उसका मतलब भी होता है कि 0 यहाँ पर already लिखा हुआ है तो इस तरह से दो वैल्यू हमारी बन जाती है, यानि कि इधर हम छोटी वाली वैल्यू लिखते हैं, मतलब कहां से वैल्यू सही हम है, और कहां तक चाहिए वो उसके बार लिखते हैं, जैसे कि अगर मैं चाहता हूँ कि 2 से लेकर 10 तक की मुझे वैल्यू सही है, तो मैं आपर से रन करूं, तो यह मुझे कहां तक दे रहा है, यह मुझे 9 तक दे रहा है, ठीक है, यह अगर मैं आपर 11 लिखूं, यानि कि एक नहीं चलता है, ठीक है, यानि कि अगर मैं आपर 11 लिखूं, तो यह मुझे 10 तक दे रहा है, ठीक है, तो यह जो है, यह इसकी stop value है, यानि कि यहां पर जैसे ही वह आएगा वह रुक जाएगा, वह काम नहीं करेगा, ठीक है? याना है कि पहली वाली चीज़ चलेगी, दूसरी चीज़ चलेगी, तो यहां से स्टार्ट होगा, और फिर यह आने पर खतम हो जाएगा, समज़ गए तुम? तो यहां से आएगा यहांने पर खतम होगा यहांने की 10 तक ही value जो हो हमारी generate हो पाएगी तो यह तब होगा जब हम 2 values डाले इसमें अगर हम यहां पर एक ही value डाले तो यह क्या समझे लेगा यह इस चीज़ को ऐसे समझेगा यहां पर 0 already लगा हुआ है और मैंने कहा था तुम 3 value भी डाल थकते उसमें अब 3 value डालेंगे तो वो क्या होगा 3 value मान लेते 3 तो 3 value क्या होता है कि इस चीज़ को लेकर addition होता जाता है किस से addition होता है 3 से तो मान लेते हैं पहले यह 2 को generate करेगा और फिर 2 में फिर 3 प्लस करो क्या हो गया 5 ठेक है फिर 5 को generate करेगा फिर 5 में तुम 3 add दरो तो क्या हो गया 8 हो गया 8 में 3 और डालो तो 11 हो गया लेकिन 11 क्या यह ले रहा है नहीं ले रहा है तो कौन-कौन से values बनी पहले 2 फिर 5 फिर 8 तीन values बन गई है हमारे पास इस तरह से हमें से run करके दिखाता हूं तो यह देखो यह इस तरह से range function काम करता है तो यह काम था range function का और अब हम आगे बढ़ते हैं एक और बात यहाँ पर तुम जो तीसरा argument जो टाल रहे हो इसे हम कहते हैं step value ठेक है और हाँ अगर तुम्हें numbers जो आप वो negative में generate करना हो मतलब कि अगर आपर तुमने 2 से 11 तक तो देख लिए लेकिन अगर तुम चाहते होगी तुम 11 से 2 तक generate करो ठीक है 11 से 2 तक 11 आना चाहिए फिर 10 आना चाहिए फिर 9, 8, 7, 6, 4, 5, 3, 2 एसा आना चाहिए तो तुम यहाँ पर क्या करोगे यह लिखोगे इस तरह से इतना तो तुम्हें पता है कि तुम ऐसे लिखोगे और यहाँ पर जो step value है वहाँ पर यह तुम्हें इसके जगा पर minus 1 लिखना होगा ठीक है तब यह उल्टा counting होगा और यह 2 तक तो जाएगा नहीं ठीक है क्योंकि यह जो second value है यहाँ पर तक नहीं जाता वो उससे पहले तक रहता है यानि कि यह 3 तक जाएगा तो यहाँ पर अगर मैं save you run करूँ तुम देख सकते हैं यहाँ पर इतनी values इसने generate करके दे दी मुझे यहाँ तक 3 तक है ठीक है तो यहानि कि मुझे मैं क्या बता रहा है आपर अगर तुम्हें उल्टा जाना तो फिर तुम्हें आपस step value minus 1 डालना होगा तो यह एक important चीज थी आपर और यह चीज तुम्हें slicing म अगरा मैं बढ़ोगे ठीक है आगे बढ़ते हैं तो इसको हटाते है अभी फिलाल इसको भी हटाते हैं एक बार में क्यों नहीं हटाया बता नहीं और अभी थोड़ दिर पहले मैंने तुम्हें इन और नौ टीम के बारे में बताता है जो कि membership operators होते हैं और इसे मैंने पहले ठीक है तो यहां पर हम एक कंडिशन लगाएंगे इफ कंडिशन इफ एल सब्सक्राइब नहीं थ्री इन एल अब देखो तुम कोई भी प्रोडाम खुद से भी सोच कर बनाया करो क्योंकि वैसे ही तुम्हारा लॉजिक बढ़ने वाला है मेरा कहने का मतलब यह है कि तुम खुद से भी जैसे कि मैंने अभी क्या किया था यह बेकार सा यह यह नहीं कौन सा तो कोई भी एक था उसमें मैंने क्या किया था कि एक बेकार सा मैंने हाँ यह वाला तो इसमें मैंने क्या किया था मैंने कुछ से कोई एक क्वेशन सोच लिया और इसका प्रोडाम मैंने बनाना शुरूर कर दिया तो तुम्हारा जो प्रोडामिंग में जो लॉजिक है वो ऐसे ही बनेगा, तुम्हें क्या करना है कि खुछ से कुछ ना कुछ ग्रीटिव सोच रहा है, कुछ भी कुछन सोचो और तुम उस पे बनाना शुरूर कर दो, वैसे तुम्हारा क्या होगा, कि तुम्हारी क्रीटिविटी काफी बढ़ जाएगी और तुम्हारा यह जो इन चीजों को बना सकता है, तो यह जीज तुम्हारा करो और काफी अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है, तो कौन से फाइल में काम कर रहा था मैं, इस पे काम कर रहा था, ठीक है, तो यहाँ पर मैं प्रिंट कर रहा ना चाहता हूँ, और भी नो, ठीक है, यह क्या कर रहा यह में बस चेक करके दे रहा है कि क्या थ्री नंबर जो है, वो इस लिस्ट में प्रिंट है, और अगर प्रिंट होगा, और अगर नहीं प्रिंट होगा, और अगर नहीं प्रिंट होगा, और अगर नहीं प्रिंट होगा, और यह सिर्फ हम लिस्ट के लिए यूज नहीं कर स पर में not in लगा दो तो बस उल्टा अगर नहीं होगा तो यह स्प्रिंट होगा अभी ठीक है तो यह था in or not in के concept यह थोड़ा मुझे बदाना जरूरी लगा तो यह मैंने बता दिया ताकि अभी इसका काम है और आगे तो क्योंकि हमने आपर range function पढ़ लिया अब हमा आते हैं looping statements के अंदर तो looping statements जो होते हैं वो हमारे पास दो loop statements होते हैं मैंने तुम्हें अल्रेडी बताया है अब बाकी जो होते है वो loop else वो इनका ही पार्ट है तो दो ही होते हैं कौन-कौन से for और while ठीक है दो तरह के loop होते है अब इनका कुछ nickname भी होता है तो nickname क्या होता है इनका for loop जो है उसे हम counting loop भी कहते हैं और while loop जो होता है उसमें हम conditional loop भी कहते हैं और ऐसा क्यों कहते हैं जब मैं तुम्हें इनका structure बताऊँगा तब तुम्हें समझाएगा वैसा मैंने तुम्हें already spoiler दे चुका है कि while क्या करता ह किसी nehme condition को लेता है और उस condition पर छलता है छेकर तो इसलिए to say traditional loop कहते है और एससे paying counting like कहते हैं क्यों कहते हैं चलो आगे बताते हूं क्योंकि यहां पर हम range function का रिंज करते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं वाइल वॉप कोपड़ते और उसके बाद कुछ चीजेनी चालिके आपर अगर मुझे मैं कभी हो सकता है मैं range function का use करूँ ठीक है तो अगर मैं आपर range function का मैं चाहता हूँ मैं ऐसा प्रोग्रामा भी बनाना चाहता हूँ जो मुझे 1 से लेकर 100 तक numbers प्रिंट करके दे ठीक है simple है तो उसके लिए मैं क्या लिखूंगा for i in range कोई बात नहीं अगर तुम्हें भी समझ नहीं आ रहा है मैं अभी समझाओंगा तुम्हें 0 से लेकर sorry 1 से लेकर 100 तक चाहिए तो मैं आपर 1 से शुरू करूंगा और 100 1 लिखूंगा क्योंकि 101 को तो पांट करने वाला है कर दो है हो आई है कि फ़र हमारी दिखा िता हूं कि आ weakenedfoldo है आटता है मैं ने वन से लेकर ंतल् solutions के अनक सब्सक्राइब कर लिखा कर लो島 विरीम से लेकर state क्रता अब यहां पर तुम्हें यह संसराना चाहता तो अपना नाम ले लो तुम एक बहुत अच्छा नाम भी रे सकते हो और उसके लिए तुम्हें आपर भी बहुत अच्छा नाम बालना पड़ेगा, ठीक है, हो गया, सब कुछ चल रहा है, तो हम यहां पर यह काम कैसे कर रहा है, ठीक है, तो range यह कर रहा है, range सबसे पहले उन आरे पास एक variable है, चलो मैं आप पर इस चीज को हटाई देता हूँ, चलो, तो मैं आप पर एक variable ले लिया i, ठीक है, अभी हम शुलू से मान के चल दें कि प्रोडाम काम कैसे कर रहा है, तो range के जगा पर तुम यह समझ लो, एक इसके पास एक sequence है, 1 से लेकर 100 तक का, तो i के पा इसके अंदर एक और statement लिखा है, फिर मान लेते कुछ और लिखा हुआ है, ठीक है, तो अब यह फॉर, यह पुरी, यह header line है, ठीक है, और उसके बाद जो है, वो पुरी एक body है, इसकी, किसकी for key, तो अब यहाँ पर i लिखा हुआ है, तो मतलब i के पास पहले क्या जा रहा ह ठीक है, उसके बाद अब जो body है, वो चलेगी, ठीक है, तो print कर रहा है, आई को, यह निए one print हो जाएगा, उसके बाद नीचे वाली जो भी line होगी, वो चल जाएगी, फिर वो चल जाएगी, फिर वापस आई पर आएगा, ठीक है, वापस अब header पर आजाएगा, तो अब आ पर जाएगा आई के पास, इधर से 4 उटके आई के पास जाएगा, तो आई के पास 4 है, इसलिए 4 print होगा, उसके बाद ऐसे ऐसे आई से जाएगा, तो ऐसे करते करते यह 100 तक जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो लूप है, वो काम करता है, और 4 का मैंने इस तरह से तुम्हें एक working दिखा है, ठीक है, मैं और तरीके से तुम्हें working दिखा सकता हूँ, और यहाँ पर देखो, मुझे अगर सिर्फ odd numbers print करवाने हैं, तो मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं 2 लिख सकता हूँ, तो यहाँ पर क्या होगा कि step value, यानि कि 2 add होता जाएगा, 1 के बाद 1 plus 2, यानि 3, तो देखो, यहाँ पर मैंने सिर्फ odd values print कर रहा है, ठीक है, तो इस तरह से मैं करवा सकता हूँ, for का काम और यहाँ पर मैं range का भी मैंने करवा दिया, ठीक है, range function का भी मैंने यहाँ यहाँ पर use कर लिया, और क्या कर सकते हैं हम यहाँ पर, और हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर किसी sequence में भी जा सकते हैं, जैसे कि अगर मैं कोई एक list बना दू, l equals to, यहाँ पर अगर मैं list में क्या store करूँ, क्या store करूँ, मैं यहाँ पर days का नाम ही store कर देता हूँ, चलो, Monday, Tuesday, Wednesday, ठीक है, मान लेते है इतना ही है, ठीक है, तो अब अगर मैं range function को हटा दो, देखो मैं दूसरा use बता रहो तुम्हें fork का, ठीक है, एक तो तुम समझगे कि range function का use कैसे हो रहा है, और दूसरा मैं आपर कुछ और use कर रहा हूँ, देखो range भी हमें sequence generate कर के दे रहा था, और l जो है list वो already a sequence है, ठीक ह ठीक है, मतलब l की पहली value i में जाएगी, तो पहली value कौन सी है, Monday, ठीक है, तो यहाँ पर i में पहले Monday गया, तो Monday प्रिंट हो गया, फिर वापस जब इधर जाएगा, लूप जो हमेरा वापस आएगा, तो इस वक्त क्या है, i के पास, i के पास जाएगा, दूसरी जो value है Tuesday, वो Tuesday आ जाएगा, प्रिंट होगा, उसी तरह से similarly, Wednesday भी प्रिंट हो जाएगा, तो यह था एक दूसरा तरीका, for use करने का, कौन से तरीके तुम्हारे पास, देखो, दोनों में तुम्हारे पास एक sequence है, कौन कौन सा sequence है, एक range का sequence है, ठीक है, range के अंदर तुम कुछ values डाल रह है, यह क्या है, यह मेरा नाम है, ठीक है, तो क्या ही है, नाम के एक एक letter को print करके देगा, देखते हैं, तो यहाँ पर मैंने कुछ लिखा नहीं है, for in l, ठीक है, तो तुम देख सकते हो, मेरे नाम के एक letter को यह print करके दे रहा है, ठीक है, यहने कि यह sequence में काम करता है, ठीक ह वाइल लूप , देखा एक अखा बत व ये हैं चलो ठीक है alive loop पर यूजरते हैं , तो इसको हम हटाते हैं चलो एक र्यें या प्रोग्राम बनाते लिए को यहाँपर लोपकिली एक र्यें प्रोग्म वो 0 है ठीक है और while के अंदर हम condition डालेंगे और उसके अंदर कुछ उसके बाद कुछ हम उसके indentation में तो हमने जो for loop से काम करवाए था वही काम अब हम while loop से करवाने वाले हैं यानि 1 से लेकर 100 तक की values प्रिंट करवाने वाले हैं ठीक है तो माल लेते हैं A की value 1 है और जब तक A जो है वो छोटा है 100 से छोटा है या फिर equal है 100 से ताकी 100 भी included हो जाए तब तक क्या हो प्रिंट हो A और उसके बाद फिर तो ऐसे तो यह सिर्फ 1 ही रहेगा न हमेशा A की value का ही change थोड़ी हो रही है यहाँ पर यह तो बस चेक हो रहा है तो A की value 1 है क्या वो छोटी है हाँ है प्रिंट हो जाएगा फिर वापस आएगा फिर यह condition चेक होगा यह condition चेक होगा तो यह condition फिर से true हो जागा फिर सी यह चलेगा तो इस हिसाब से infinite loop में आज जाएगा जो कि मैंने तुम्हें तुम्हें बताया था तो उसके लिए मैं आपर क्या करूँगा एक की value एक से increment कर दूँगा ठीक है अगर तुम्हें पता नहीं है कि यह मैंने क्या लिखा है तो इसका मतलब यह होता है कि इसका मतलब मैंने लिखा हुआ है अगर मैं इसे अभी रन करके दिखा हुआ तो यह क्या हो रहा है वन से लेकर 100 तक हो रहा है ठीक है ऐसे प्रिंट हो रहा है और अगर वहीं मैं चाहूं कि और नंबर्स प्रिंट हो तो यहां पर मैं तू से इंक्रिमेंट करूंगा वाइल्यूस ठीक है तो यहां तुम देख सकते है वन से लेकर यह 99 तब सारे और वैल्यूस आ रहे है तो इस तरह से वाइल लूप काम करता है और क्योंकि यह कंडिशन पर काम कर रहा है इसलिए हम कैना है पर वाइल्यूप काम करते है वाइल्यूप हो अब यह हमारे पास अब हमारे पास लूप यल्स स्पीसित्मेंट शे bunny होते है loop else statements यह होते हैं जैसे कि अगर मेरे पास यहाँ पर for loop है चलो ठीक है इसको उटाता हो ना तो मान लेते हैं कि loop की body में जो कुछ भी है वो चल गया ठीक है यहाँ पर मैं हर बार एक ही line लिख रहा हूं लेकिन तो मैं मानने के चलना है कि और भी value और भी lines लिखे हुए है ठीक है तो मान लेते हैं पर बहुत सरी चीज़े लिखे हुए बहुत सरी lines लिखे हुए है और मान लेते कि अब हमारा loop चल चुका है ठीक है तो loop जब हमारा successfully खतम हो जाए गए कि उसके बाद तुम्हें मानलो प्रिंट करवाना है कि लूप सक्सेस्फुली यह लिखवाना तुमको तो तब क्या करोगे तुम यहां पर उसके लिए यह करोगे तुम यहां पर लिख सकते हो प्रिंट लूप कंप्लीटेड ठीक है तो यह तुम कर सकते हो यह फिर अगर तुम कुछ काम करवाना है तो तुम वो कर सकते हो यहां पर फॉर के बाद फॉर कंडिशन खता होने के बाद यहां पर लिख सकते हो लेकिन यहां पर हमें एक एक और अक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड गी ज जा सकता है ठीक है तो फार का भी अपना बाडी वन सकता है मतलब फार के अंदर जो कुछ सब्सक्रवाद बाद वह चल जाए तो फिर एल्स के अंदर जो कुछ भी है वह सर्ट ह took मान लेते हैं कोई बैल्यो में ऻेंज खरनी है is equals to 9 tightened तो यहां पर हमें काम करवाते हैं, हम लास्ट में प्रिंट करवा देते हैं कि values are printed, ठीक है, values are printed यह कर चकते हैं, मैं इसे run करूँ, तो यह लिखा वारा, values are printed, ठीक है, अबर मैंने दो बार loop statements लिखा हुआ है, तो कोई बात नहीं, यहां पर अभी तुम समझ चुके हैं, यहां पर हमें दो दिखाने वाला हुँ कि loop statements, sorry, jump statements क्या होता है, यानि break and continue क्या होता है, तो अगर मैं सबसे पहले बात करूँ break की, तो break का मतलब क्या होता है, कि अभी रुख जा, ठीक है, रुखना, break मतलब रुखना, किसी चीशको रोखना, ठीक है, इधर मैंने comment out कर दिया, इसको भी मैंने comment out कर दिया, तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ, यहां पर values print हो रही है, और इसके जगा माल लेते हैं, यह एक एकर के values print हो रही है, यहां क्या हो रहा है, यहां से लेकर 100 तक values print हो रही है, while में, तो मैं चाहता हूँ, यहां पर चाह रहा हूँ, कि बीच में, अगर इसके पास 5 आया, या फिर माल लेते हैं, चलो, इसके पास माल लेते हैं, 73 अगर इसके पास एक value आई, तो मैं चाहता हूँ, उस जगा पर यह रुक जाए, ठीक है तो उसके लिए मैं यहां पर क्या करूँगा, यहां पर if condition लगाँगा, if a equals to 73, ठीक है, तो यह जो loop है, वो खतम हो जाएगा, अब इसके आगे loop नहीं चलेगा, ठीक है, तो a1 था, चला गया, ठीक है, अब सब कुछ चल गया, और यह condition false हो गया, तो यह नहीं चलेगा, ठीक पिर यह तो सही नहीं होगा, ऐसे करते करते, यह एक time पर यहां से बड़ेगा, और 73 हो जाएगा, और 73 होने पर क्या होगा, मतलब 72 पर यह पर यह पर यह पर बढ़कर वह 73 हो जाएगा, और 73 जैसे ही होगा, तो यह loop बंद हो जाएगा, यानि कि आगी की values नहीं चलेगी, ठ 75 नहीं उपएगा कुछ नहीं उपाएगा तो numbers कहान से कहान तक print होगी numbers होगा 1 से लेकर 72 ठक है यहां पर मैं तुम् LEE कर की दिखाता ऊँ देखो 72 चल रहाई हैं ठीक है देख लिए तुम्हें तो तो यहां पर मैं तुम्हें ब्रेक बता रहा था तो यह ब्रेक इस तरह से काम करता है और यहां पर भी अगर मैं बता दूं मान लेते हैं कि जैसे ही हमारे पास अगर मेरे नाम के लेटर में मान लेते हैं अगर N आया तो मैं चाहता हो कि वहां पर वह रुख जाए है हमारा यहां पर मैं if condition लगाता हूं और if condition के अंदर मैं अगर लिखता हूं i is equal to is equal to क्या होना चाहिए j sorry j बहुत नीद में हूँ मैं sorry print और print क्या करो क्या print करना इसे sorry print नहीं करना है यह भवान कितनी नीद आ रही है मुझे एक्जाम्स चल रहा है और तुम्हारे वीडियोस अलग बना रहा हूं और अपने courses अलग कर रहा हूं खैर अभी तो time में अभी नहीं करेंगे तो कप करेंगे अब इसके पास यहां जा रहा है तो यहां पर जैसे ही इसको जे मिल रहा है चेक है तो अभी यह रूख जा रहा है अब उसके बाद ये आगे नहीं जा पा रहा है ताकि इसके i के पास n से values आ पाएं ठीक है एक बाद देख लो तुम्हें से ध्यान से तुम्हें समझा जाएगा तो ये इस तरह से काम कर रहा है और इसके बाद अगर मैं कुछ values लिखूँ माल लेता अ हम प्रेंट करा देते हैं हाई ठीक है तो क्या यह चलेगा क्या चलना चाहिए इसको मैं इसमें भी अपय कर लेता हूं टीक है तो क्या क्या चलना छय یہ नहीं नहीं चल रह Again तो नहींड हो रहे है तेखो नहीं प्रिंट हाय, देखो 73 इसको मिला ठीक है, तो 73 के बाद की जो चीज है, 73 मिलने के बाद, यहां पर इसको 73 मिल जा रहा है, और इसके बाद जब ब्रेक हो जा रहा है, तो 72 तक तो यह मस्त हाय प्रिंट कर रहा था, ठीक है, लेकिन जैसे इसको 73 मिला होगा, तो उसके बाद इस इसने high print नहीं किया, क्योंकि यह जो चीज है, वो while के अंदर ही है, यह loop के अंदर ही है, ठीक है, और loop जो है, वो हमारा break हो चुका है, यह condition true हो गई है, और loop हमारा break हो चुका है, तो बस यहाँ पर आने के बाद ही, अब नीचे क्यार लिखाया है, फर्क नहीं पड़ता, और उसके बाद की एक ही values क्या होने वाली है, वो फर्क नहीं पड़ता, loop खतम हो चुका है, loop मर चुका है हमारा, ठीक है, तो अब कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, तो break का काम यह होता है, जहां पर है, वहीं से खतम कर देगा, और माल लेते हैं, प्रिंट नीचे hello भी कर देते हैं, ठीक है, और अब यहां पर आते हैं, इधर भी hello कर देते हैं, मैं आप इतनी सरी चीज़े इसलिए प्रिंट कराता हूँ बार-बार, ताकि मेरे पास कोई दिमाग में statement है नी, कि अब मैं यह statement डाल दो, वो statement डाल दो, अब कुछ काम करवाने के लिए है नी, तो मैं करवाऊं क्या, तो बस ऐसी बेकार सी चीज़े में प्रिंट करवाता रहता हूँ, ठीक है, तो यह हो गया, अब देखते हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ J इसको जैसे ही मिला, J मिलने के बाद, यह break हो गया, ठीक है, J मिला, देखो यहाँ पर इसको J मिल रहा है, J को इसने print कर दिया, और अभी यहाँ पर, यहाँ पर value कहीं change नहीं हो रही है, अभी आई की value जो है, वो J ही है, ठीक है, आई को जैसे ही J मिला, देखो, J print किया इसने, और J है, यानि कि यह condition सही हो गई, तो अब यह break कर रहा है, ठीक है, तो break करने के बाद, यानि कि J जब print हो गया, उसके बाद यह break हो गया, अब break होने के बाद, यहाँ पर यह चल रहा है, और यह चल रहा है, ठीक है, तो यह दोनों, लाइन्स जो है, वो दोनों नहीं चलेंगे, तो अगर मैं इसको भी run करूँ, तो यहाँ पर तुम देख रहे हैं, जे के बाद high और hello print नहीं हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमारा लूप यहाँ पर भी जो है, वो मर चुका है, ब्रेक से, ठीक है, तो अब यहाँ पर तुम देख सकते हो, हमारे पास jump statements दो दो हैं, एक break है और एक continue है, ठीक है, दोनों का काम बहुत ही जादा simple है, देखो क्या है कि दोनों थोड़े से similar है, तो क्या है, अब यह continue क्या है, देखो, तो continue क्या है कि, अगर मैं यहाँ पर continue लिख दूँ, तो continue लिखने के बाद क्या होगा, कि हमारा यहाँ से जो है, वो loop continue होगा, यानि कि इसके नीचे की जो चीज़े हैं, print, high, print, hello, इस time पर यह तोनों नहीं चलेंगी, और उसके बाद, यहाँ पर जैसी होगा, तो loop वो वापस इधार आ जाएगा, और फिर वापस हमारा control यहाँ से start हो जाएगा, ठीक है, मतलब R आया इसके पास, R print किया इसने, यह condition true नहीं हुई, high print हुआ, hello print हुआ, फिर A आया इसके पास, A print हुआ, यह condition false हो गई, कुछ नहीं हुआ, जलब continue का कोई असर नहीं पड़ा, उसके बाद high print हुआ, hello print हुआ, फिर I के पास J आ गया, फिर print हुआ, sorry, J print हुआ, N जाने के बाद, अगर N इसके पास चला गए, तो फिर N प्रिंट होगा, उसके बाद यह condition फिर से false हो जाएगी, फिर high print होगा, hello print होगा, फिर A के लिए भी same, T और H के लिए भी same, यानि कि यहाँ पर क्या हो रहा है, सिर्फ जब मेरे पास J आ रहा है, उस वक्त high और hello, यानि की continue के नीचे वाड़ी lines नहीं चलेंगी, आगे बढ़ जाएगा loop हमारा, ठीक है, यह काम हो रहा है, आशा करतो, समय से तुम्हें समझ आ रहा होगा, आर ए, देखो, जब J print हो रहा है, यहाँ पर देखो, जब J print हो रहा है, तब हमारे पास यहाँ पर high hello प्रिंटर नहीं हो रहा है, direct n आ जा रहा है, अब n के बाद फिर वही normal सा high hello चल रहा है, ठीक है, अब यही चीज़, अगर मैं तुम्हारे पास while loop में भी दिखा दू, ठीक है, और 72 के बाद कुछ नहीं है, लेकिन 73 के बाद है, तो यह कैसे हो रहा है, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं, चलो, माल लेते 71 पर आते हैं, 71 कहा हो रहा है, माल लेते यहाँ पर बाद 71, ठीक है, और 71 उनने के बाद यह condition false हो गई, ठीक है, तो प्रिंट हो गया, हाई, हेलो, ठीक है, 71, हाई, हेलो, यहाँ तक हमने कर लिया execute, तो अब यहाँ मेरे पास यहाँ पर यह बढ़के हो गया 72, ठीक है, तो यहाँ पर यह 72 है, ठीक है, यहाँ पर भी 72 है, यहां 72 है 72 है अभी भी 72 है और अब प्रिंट हो रहा है 72 ठीक है अभ यहां पर इसके पास है अभ यहां पर यह बढ़ के हो जा रहा है 73 ठीक है लेकिन 73 अभी प्रिंट नहीं हो रहा है जब घूंग के आएगा तब यहां पर उपर में 73 प्रिंट होगा ठीक है तो अभी इसके के पास 72 और उसके पात अभ यहां पर कंडिशन क्या है यह कंडिशन पॉल्स हो गया क्योंकि अभी 72 है थीक है तो यह चले गएगा यह चले Gल conductor लेटीetas कि और अभी 72 होगा अभी कंडिशन नहीं हो गई है ठीक है तो अब यह जो continue है यह चल जाएगा हमारा और इसके बाद जो नीचे वाली चीज़ है वो नहीं चलेंगी और उसके बाद यह घूं के उपर आएगा और फिर 73 अभी हमारे बास प्रिंट हो जाएगा ठीक है बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है तुम्हें और यह थोड़ा सा काम होता है एक बाद फिर से बहुता हो ब्रेक का क्या काम होता है ब्रेक जहां पर ही लग जाता है जैसे अगर इफ कंडिशन सही हो के ब्रेक हमारे ब्रेक चल जाता है ठीक है तो उसी वक्त हमारा पूरा का पूरा लूप खतम हो जाता है मर जाता है कोई काम नहीं रहता अब loop का वहीं अगर continue है हमारे पास तो continue क्या होता है कि जैसे ही continue पे हमारा interpreter हो आता है तो वो क्या करता है वो नीचे की चीज जो की loop के अंदर है उनको नहीं चलने देता और क्या करता है कि आगे से loop चलाता है मतलब नीचे वाली चीज़े उनको नेगलेक्ट कर दो और loop को आगे बढ़ाओ ठीक है ये करता है continue तो ये था loop और ये था break और ये था continue अब हमारे पास क्या है ये तो पढ़ लिए अब loop else अभी थोड़ देर पहले मैं ने तुम्हें else के बारें बताया था कि जब हमारा loop successfully execute हो जाए तब जो है वो else वाला जो काम है वो करता है ठीक है लेकिन क्या हो अगर मैं यहाँ पर बीच में कहीं break डाल दूँ ठीक है यहाँ पर भी कहीं पर break डाल दूँ तब तुम जानते हो कि हमारा जो loop है वो break हो जाएगा successfully execute पूरे तरह से नहीं हो पाएगा तो यहाँ पर क्या होगा कि else वाला जो पार्ट है वो नहीं चलेगा else वाले को मैं आपर comment हटा देता हूँ इधर से भी हटा देता हूँ ठीक है अगर मैं इसे अभी run करूँ तो यह जो else वाला पार्ट है values are printed वो नहीं आ रहा है क्योंकि यह बीच में ही break हो गया है हमारा program ठीक है यहाँ पर भी यह बीच में ही break हो गया तो यहाँ पर भी नहीं लिखा हुआ रहा है values are printed ठीक है तो क्योंकि यह बीच में ही print हो गया तो else वाला पार्ट नहीं चल रहा है तो else जो है वो भी loop का ही एक पार्ट है इस जगा पे else जो हो while का ही एक पार्ट है इसलिए क्योंकि loop खतम हो रहा है तो else भी खतम हो जा रहा है या नहीं चल रहा है similarly यहां पर भी else जो है वह फॉर का ही एक part है तो क्योंकि loop खतम हो रहा है तो else जो कि है वह फॉर का ही part है तो else भी खतम हो जा रहा है इसलिए यह नहीं चल रहा है ठीक है करो और जितनी जल्दी हो सके हो जल्दी बनाया करो वैसे मतलब ऐसे कोई जल्दी है नहीं लेकिन फिर भी अच्छी खासी से बनाया करो और ऐसी तुम बना पाऊगे और एक्जाम में तुम्हें मज़ा आएगा ठीक है और तो अब बाकियों से क्योंकि वैसे भी computer science बहुत कम करेंगे कि prime number user से इनपूट लेंगे ठीक है और फिर हम user को बताएंगे कि वो number prime है या composite है मतलब या फिर prime और composite दोनों नहीं है ठीक है तो ये चीज़ हम करने वाले अपने फ्रोरंब में ठेक तो अर्यडी मैं बना कर रखा हुआ है प्लाइए निम्बर के लिए में इसे अगर मैं है तो मैं को वापस ये फिर से बनाने के ज्रूरुत नहीं है लेकिन तुम चाहो तो, छलो ठीक है, मैं काम करते हैं, तुमारे लिए फिर से बना कर दिखाते हूं शूलू से, यह राटाओ, यह राटाओ, ठीक है, प्राइम कंपोजिट ठीक है डॉट पीवा है चलो अब मैं तुम्हारे लिए एक प्रोवाम बनाता हूँ जहां पर यूजर से हम इंपुट लेंगे और फिर उसको बताएंगे कि जो नंबर है हमारा वो प्राइम है या कंपोजिट है ठीक है और यहां पर हम नेस्टेड लू तो वहां पर हम नेस्टेड फॉरलूप का बहुत जादा यूज़ करते हैं अब मैं तुम्हें प्राइम नंबर के बाद उसका ही नंबर है ठीक है अब मैं तुम्हें पैटर्न मनाना सिखांगा पहले प्राइम नंबर सीख लो ठीक है तो यह काफी अच्छा प्रोग्राम ह ठीक है नम इंटेजर टाइप करेगा ठीक है और इसके अंदर इंपूट उसके बाद फिर एंटर नंबर ठीक है यहाँ पर नंबर रहेगा और यूजर जब नंबर को एंटर करेगा तो यूजर के नंबर के एंटर करने के बाद अब हमें क्या करना है देखो प्राइम और एक वो खुद, और कोई factor नहीं होता है, जैसे अगर मैं 7 की बात करूँ, तो 7 जो है, वो 1 के table में आता है, और खुद 7 के table में आता है, ठीक है, और किसी के table में नहीं आता, तो वैसे ही 2 का भी वैसा ही है, तो 2 जो है, हमारा smallest prime number होता है, और अगर 3 की बात करूँ, थीक है, तो ऐसा है, तो हम चेक करनेवाले कोई number prime है, composite है, या फिर 0 है, ठीक है, और अगर 1 हो, तो 1 का है 1 भी नहीं प्राइम है और नहीं composite है, ठीक है, यह भी में बता दो तुमें, 0 और 1 दोनों यह नहीं प्राइम है, और नहीं composite है तो हम पहले ही एक condition यह लगा देते हैं कि अगर हमारा integer value जो user ने enter किया है वो 2 से छोटा हो यानि कि अगर negative वाली साली values आ गए उसमें 0 आ गया 1 आ गया यानि कि 2 से अगर छोटा हो तो लिखा हुआ आएगा neither prime nor composite तो यह हम लिख देते हैं तो एक condition हम यह आपर डाल देते हैं if number is less than 2 ठीक है तो क्या लिखा हुआ आएगा तो लिखा हुआ आना चाहिए the number is या फिज़ नमबर के जगा पर user ने जो number एंटर किया है वो number ही आना चाहिए तो ज़्यादा चाहिएगा is neither prime nor composite ठीक है यह लिखा हुआ आएगा तो अब आगे बढ़ते हैं else ठीक है अब अब जो भी काम कराना है अब हमें यहां से करवाना है तो अब हम क्या करवाएंगे अब हम जो भी number enter करवाया जाएगा उसके factors गिनेंगे अगर वो factors 2 है तो वो prime होगा और अगर 2 से ज़्यादा है तो वो composite होगा ठीक है तो शुरू करते हैं और factors हम कैसे गिनवाएंगे जैसे कि अगर मैं मान के चलता हूँ कि हमारे पास एक number है 7 ठीक है 7 है तो यहां पर मैं क्या गरूँगा कि 1 से शुरू करूँगा ठीक है और चECK करूँगा कि क्या वो सॉरी 1 से चेक करूँगा तो चेक करूँगा कि क्या 7 जो है वो 1 के table में आता है ठीक है अगर 1 के table में आया तो यह एक factor हो गया उसका ठीक है फिर चेक करूंगा कि 2 के टेबल में 7 आता है, अगर आया तो 2 भी उसका एक factor बन गया, 3 आया, अगर 3 के टेबल में 7 आया, तो 3 भी उसका एक factor बन गया, 4 के टेबल में आया, 4 भी उसका एक factor बन गया, ठीक है, इस तरह से हम मान के चलते कि इस तरह से हम factors मान लेंगे, ठीक है, लेकिन यह कैसे पता करेंगी कोई किसी के टेबल में आ रहा है ना यह नहीं आ रहा है ठीक है तो वो तुम्हें पता होगा कि अगर वो मॉड्यूलो का जो operator था हमारे पास जैसे कि मैं तुम्हें पता हूँ कि अगर 4 और यहाँ पर मैं यह percentage लगा दू और यहाँ पर 2 लगा दू ठीक है तो यह मुझे क्या return करके देगा यह मुझे 0 return करके देगा क्यों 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 यह क्या करता है कि यह इस चीज को मतलब इस चीज का factor हुआ तो obviously remainder जब वो 0 आएगा ठीक है तो हम यहाँ पर इस चीज का ही use करने वाले हैं कि कि किसी चीज को उस नमबर दब शुरू से नमबर से ले लेंगे ठीक है मान लेते हैं कि हमारे पास 7 है चलो मान लेते हैं मेरे पास 7 है ठीक है और अब अगर मेरे पास 7 है न करूँगा न कि 7 को एक एकर के divide करूँगा 7 by 1 करूँगा sorry तो मेरे पास का remainder आएगा 0 आना चाहिए ठीक है 0 आएगा तो यहाँ पर divide के जगा मैं direct मैं को remainder निकालना तो मैं यह percentage का use करूँगा module होगा तो 1 करूँगा तो यह मैं को 0 देगा ठीक है अब यही चीज मैं 2 के जारो समझा रहा होगा तुम्हें 3 के लिए करूँ तो 3 to 6 होता है तो इस बार भी बना जाएगा ठीक है remainder फिर 4 के लिए करूँ तो 4 बंजा 4 होता है और उसके बाद फिर यह 3 remainder आ जाएगा यहां पर मैं यहां पर मैं अब 5 के लिए करता हूँ तो 5 बंजा 5 और उसके बाद फिर 2 remainder में आ जाएगा उसके बाद क्या उसके बाद 6 के लिए करूँ sorry 6 के लिए करूँ तो यहां पर 1 आ जागा remainder में और यहां पर 7 के लिए करूँ तो यहां पर remainder में 0 आ जाएगा ठीक है तो तुम जहां जहां देख सकते हो कि जहां जहां 0 आ रहा है ठीक है वो बता रहा है कि वो उस चीज का factor है मतलब यह चीज जो है वो 7 का factor है यह भी 7 का factor ह और जहाँ 0 यहाँ पर नहीं आ रहा है, जहाँ रिमेंटर में जहाँ पर 0 नहीं आ रहा है, वो इस चीज़ का factor नहीं है, तो यहाँ पर तुम देख सकते हो, मैंने 7 लिया और 7 को लेने के बाद, मैं चेक किस से कर रहा हूँ, 1 से लेकर 7 तक के numbers को चेक कर रहा हूँ, ठीक है, 7 7 को डिवाइड कर रहा हूँ, 1 से, 7 को 2 से, 7 को 3 से, 7 को 4 से, 7 को 5 से, 7 को 6 से, और 7 को 7 से, जहाँ जहाँ मुझे 0 मिल रहा है, मैं उस number को 7 का factor मान रहा हूँ, ठीक है, यहाँ मिल रहा है, 7 का factor मान रहा हूँ, ठीक है, इतना तक लूँगा मैं, अब मैं यहाँ पर क्या करता यहाँ पर मैं चेक करूँगा ठीक है तो 4 को मैं डिवाइड करके remainder निकालना हूँ पहले 1 से क्या आएगा 0 आएगा ठीक है किसी चीज़ को भी 1 से डिवाइड करो remainder 0 आता है फिर 4 को यहाँ पर यह करेंगे फिर 2 तो भी remainder 0 आएगा अभी 3 के लिए करते हैं इस पर remainder जो है वो बना जाएगा और अभी यहाँ पर 4 से करते हैं तो remainder जो है वो 0 आ जाएगा तो तुम देख सकते हैं यहाँ पर 4 की total कितने factors है 3 यानि कि 2 factors से ज़ादा है यानि कि यह composite number है अब जिसके सिर्फ 2 factors होंगे 1 और वो खुद वो है एक prime number वो है एक सचा prime number तो यहाँ पर आप तुम logic समझ चुके होगे कि मैं क्या करने वाला हूँ ठीक है तो पहले मैं number को लेने वाला हूँ और फिर एक sequence बनाने वाला हूँ 1 से लेकर उस number तक और एक एक करके divide दरके remainder check करने वाला हूँ और remainder जो है जहाँ पर 0 आ गया वहाँ पर मैं factor एक से बढ़ा देने वाला हूँ मतलब कि factor वहाँ पर मैं बूलने जा रहा हूँ कि यहाँ पर इसके पास एक factor आ गया मानलो फिर उसके बाद फिर से कहीं divide होता है और remainder 0 आता है तो factor एक और बढ़ जाएगा कि अब यह दो factor हो गया मतलब इसके दो factor हो गया इस तरह से होने वाला है ठीक है तो अब मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि एक value लेता हूँ factor नाम f नाम से फिर factor से ठीक है factor रख देता हूँ factor मैं माल लेता है जीरो कर देता हूँ अभी इसके 0 factors है मतलब factors मैं मैंने 0 assign कर दी अब क्या बहुत है कि जैसे जैसे मुझे factors मिलते जाएंगे मैं factors की value एक से increment करता जाँगा ताकि मुझे पता चले कि 2 factor है 2 से जादा factor है ठीक है कहा तक का sequence चाहिए 0 से लेकर sorry 1 से लेकर number तक का ठीक है तो इसलिए यहाँ पर लिखेंगे for i in range कहां से चाहिए 1 से तो 1 लिखेंगे यहाँ पर और फिर यहाँ पर num plus 1 लिखेंगे और num plus 1 क्यों लिखेंगे उसका logic तुमें पता आया अब हमें तो if अब यहाँ पर हमें remainder चेक करना कि क्या 0 है या नहीं if num यानि कि number जो हमने लिया था उसको divide करना है किस से i से ठीक है i में एक एक करके values आएंगी 1 आएगा 2 आएगा 3 आएगा number plus 1 तक जिसमें कि num plus 1 जुडने वाला है नहीं सिरफ num तक आएगा तो num percent i equals to equals to 0 अगर ये condition सही होती है तो तो क्या करो factor plus equals to 1 ठीक है factor में एक जोड़ दो ठीक है तो ये काम आने वाला है हमारा ये हो जाएगा तो यहाँ पर हमारा for का बार्डी complete होता है यापर loop हमने complete कर लिया अब जितना भी factor होगा यहाँ तक चलके यहाँ पर आ जाएगा factor की value change हो जाएगी ठीक है factor में जो कुछ भी होगा वो हो जाएगा हमारे पास ठीक है तो factor तक हो गया अब हम क्या करने वाले है यहाँ पर अब हमें आपर इसे यह कहने वाले कि अगर factor जो है वो 2 है तो print करो कि prime number है और अगर factor 2 से जाधा है तो print करो composite number है तो हम वह आपर लिख देते हैं if factor is equals to zero sorry two print देखो मैं आप पर else की body के अंदर ही है लेकिन for while look के बाहर है ठीक है तो print क्या करो print क्या print करना हमें number जो user ने एंटर किया है यानि कि num ये is prime फिर यहाँ पर हम else भी लगा सकते हैं तो else ही लगा देते हैं चलो क्यों else लगा रहा है यहाँ पर क्योंकि हमें पता है कि two से कम तो होने वाली है नहीं क्योंकि देखो हमने पहरे ही इसे लिख दिया है यहाँ पर कि अगर number जो है वो two से कम हो यानि कि zero और one हो तो उसका जो factor होगा वो हो सकता है एक तक ठीक है लेकिन जहाँ पर जब भी हमारे पास two आ जाता है ठीक है जैसी हमारे पास two आएगा तो जो minimum number है उसका जो factor है वो ही two है ठीक है वो उसका ही factor two है तो यहाँ पर हमारे पास two से तो जाधा ही values आएगी ठीक है factors की तो यहाँ पर हम else लिख देते हैं या फिर चलो तुम्हें अगर problem हो रहा है conclusion हो रही है तो मैं यहाँ पर लिख देता हूं direct if factor is greater than two ठीक है अब तो समझा रहा हो तब print कर दो क्या print करो number is ठीक है तो यहाँ तक हमारा जो program है वो complete हो जो जुका है ठीक है यहाँ पर तुम देख रहे हो है कि nested loop तो कहीं पर हमने यूज किया नहीं है ठीक है तो वह भी हुआ नहीं है अभी मैं कुछ और बताने वाला हूं इसमें तब तक तुम यह पहले चक कर लो कि यह जो प्राइम नंबर वाज जो कोड वो चल रहा है नहीं तो आपर मैं इसे रूं करता हूं तो एंटर करते एक महान लेते हैं अभ मैं जी रो लिद लिटा ह chair है जाए पर जिरो इन देदेडर न और वन लिख दिया है जरू ठीक है सही चल रहा को अम मले दिटे चटा सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब टारा है तुछ रहा थो यह फ़िसोगा है रहा हा फिर रही फर तो जाल धारा कर दो तो यह काफी सही वक्त कर रहा हमारा अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो user है user number enter कर रहा है ना मैं चाहता हूँ कि one से लेकर hundred तक जितने भी prime number से वो print हो जाए तो उसके लिए मैं क्या करूँगा अब यहाँ पर use होगा nested loop का concept तो यहाँ पर मैं range लगा लेता हूँ तो फॉर अब देखो क्योंकि यहाँ पर मैं देखो फॉर यहाँ पर यहाँ पर भी एक फॉर लूप है और बहार भी एक फॉर लूप लगाना चाहरा हूँ ठीक है तो यहाँ पर पहले तो मुझे i in range नहीं लिखूंगा क्योंकि यहाँ पर मैं i का use नहीं कर सकता क्योंकि देखो यहाँ पर मैं i का use कर रहा हूँ जब भी तुम नेस्टिंग यूज कर रहे हो लूप का तो तुम ध्यान रखो कि जब भी तुम्हारे पास अलग-अलग for loops है तो उनकी जो यह values है ठीक है वर Favorable का नाम रखना है तुम जाए जो रख लो तो for J in रेंज या फिर इस बार हमें जनी करना इस बार हमें नम करना है ठीक है क्योंकि नमबर जो है वो चेंजे हो उसमें हम चेंजेंग कर रहे है ठीक है तो यहां पर मैं नम कर देता हूं तो यहां पर मैंने नम खर दिया नम in range मान के चलते हैं अब हमें आप पर 1 से लेकर 100 तक में चुनना है तो 101 ठीक है अब यहां से यहां तक नमबर में values आएंगे ठीक है तो नमबर में सबसे पहले 1 जाएगा तो अभी यह नमबर पर यह values यह जो काम हो रहा है यह नमबर पर हो रहा है ठीक है तो 1 के लिए होगा तो 1 जो है उसके लिए प्रिंट हो जाएगा कि 1 जो है वो क्या है फिर बाद में 2 के लिए होगा यहां पर 2 आ जाएगा फिर 2 के लिए होगा फिर उसके लिए पता चलेगा कि 2 क्या है फिर 3 क्या है, ऐसे करते करते, सब के लिए पता चलेगा, ठीक है, यहाँ यह column छोट रहा था, तो ऐसे करते करते, 100 तक के लिए पता चल जाएगा, तो तुम यहाँ पर देख सकते हो, मैंने एक nested loop का use किया हुआ है, यहाँ पर अगर मैं इसे run करूँ, तो हर एक number का मुझे प पता चल गया, one is neither prime, no composite, two prime है, ठीक है, prime composite, prime composite जो है, तो सब कुछ ऐसे करके मुझे पता चलता जा रहा है, ठीक है, तो ऐसा है, और यह था nested loop का concept, यह program तो में समझ आया, समझ आ गया, तो comment में मुझे बताओ, कि समझ आ गया, और अगर नहीं समझ आया, तो भी comment कर दो, मैं और अब बनाते हैं कुछ patterns, शायद बहुत लोग, उसके लिए यहाँ पर आयोगे, तो में से बहुत से लोग, तो चलो star pattern बनाते हैं, तो सबसे पहले multiline में, multiline comment में, मैं उसको draw कर लेता हूँ, ठीक है, तो मान लेते हैं, मैं यह बनाना चाहरा हूँ, ठीक है, यह, इस ब पांच बार, तो यहाँ तक मैंने पांच lines इसमें print कर वाया है, ठीक है, तुम चाहो तो 6 करवाओ, 7 करवाओ, और तुम चाहो तो user से भी input करवाओ, कि इतने line चाहिए तुम्हें और उतने line फिर तुम उसे print करके दो, ठीक है, तो यहाँ इस pattern में क्या खास बात है, कि पहले लाइन में, एक star print हो रहा है, दूसरे line में 2 हो रहा है, तीसरे line में 3, फिर 4, फिर 5, ऐसे हो रहा है, ठीक है, तो इसको तुम्हें print करवाना है, और ध्यान रहे, तुम्हें जादा यहाँ पर चला की, लगा कर, तुम्हें ये काम तो बिलकुल ही नहीं करना है, कौन सा काम, क इस काम की बात कर रहा हूँ, मैं, backslash n, इस काम की बात कर रहा हूँ, ठीक है, या फिर, अगर तुम्हें और shortcut चाहिए, तो कोई बात नहीं, मैं आपर multiline का use कर देता हूँ, ठीक है, बन गया program, बन गया pattern, तो ये तुम्हें नहीं करना है, ठीक है, examiner जो होगा, वो बात लेगा, ठीक है, और दो चार गालिया भी लिखके देगा, तो ये काम तुम्हें नहीं करना, और तुम्हें करना क्या है, देखो, एक shortcut भी तरीका है, कि तुम इस चीज को print कर लो, ठीक है, nested loop के बिना भी तुम इन patterns को print कर सकते हो, हर pattern का मैं नहीं बोलना, लेकिन इसक चलेगा, यहां पर, पहां से कहां तक, 1-5 तक चलाते हैं, sorry, 1-6 तक चलाएंगे, क्यों चलाएंगे, पता है तुम्हें, और इसे indentation के अंदर लिख देता हूँ, print, क्या print करो, star यी तो print कर रहा है, start print करो, ठीक, अगर मैं इसे अभी run करके देखो, तो ये का कर रहा है, ये एक एक करके मुझे print करके दे रहा है, ठीक है, लेकिन अगर मैं यहां पर एक ये चीज़ लगा दूँ, यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ, replication operator का यूज़ कर रहा हूँ, अगर तुम्हें, तुम्हें तुम्हें पढ़ा है, तो शायद तुम्हें पता होगा, तो दिखो, यहा पहले इस चीज़ को मैं तुम्हें explain कर देता हूँ, यह क्या हो रहा है, तो दिखो, strings में क्या होता है, दो चीज़े तुम perform कर सकते हो, एक concatenation और एक होता है replication, पता नहीं तुम्हें पढ़ा नहीं है, पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, मैं तुम्हें फिर भी बतायता हूँ तो क्या होता है, कि strings में हम दो चीज़े perform कर सकते हैं, जैसे मान लेते हैं, मेरे पास दो string है, और मान लेते हैं, यह a के अंदर है, और फिर b के अंदर है, मेरे पास, तो मैं concatenate कर सकता हूँ इन दोनों को, और replicate कर सकता हूँ, ठीक है, concatenation मतलब कि, दो strings को आपस में जोड़ सकते हैं, और replicate कर सकते हैं, जोडने का तो हो गया, मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ, या फिर मैं उसे डाइरेक्ट इस तरह से भी लिख सकता हूँ, राज अलग और फिर नहीं पर, फिर नाथ, ठीक है, तो मैं इसे ऐसे भी कर सकता हूँ, ठीक है, तो मैं खुद का भी निमाल लगाना है, तो यह था concatenation, strings में हम यह perform कर सकता है, और replication कर सकता है, replication कैसे perform करेंगे, उसके लिए मुझे बस एक string चाहिए होती है, ठीक है, और एक string को हम फिर जितना हम हम उतने बार multiply कर सकते हैं, जैस देखो, राज है, तो राज, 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 चार बार print हो गया, ठीक है, इस तरह से होता है, यह C को तुम हटा दो, चाहिए तो तुम इसको यहाँ यही पर यह कर सकते हो, यही पर for लगा दो, और इसको चार हटा दो, ठीक है, तो अभी भी यह वैसा ही output application, तो यह चीज चोटी सी चीज थी, यह मैंनो तुम्हाँ भी शमझा दिया, अब मैं तुम्हें यह बता रहाँ, कि यह कैसे काम कर रहा है, देखो, तो इसको मैं रन कर कर रहा हूँ, देखो, काम कर रहा है, अब देखो क्या हो रहा है, for i, तो i में पहले 1 जा रहा है, ठीक कितने वह से replicate हो रहा है यह आई बार replicate हो रहा है तो यह दो बार print होगा उसी तरह से जब 3 आएगा तो यह 3 बार print होगा फिर 4 आएगा 4 बार print होगा 5 आएगा 5 बार print होगा 6 आएगा नहीं खतम हो जाएगा तो इस तरह से यह काम कर रहा है और यह आसानी से print हो चुका है लेकिन exams में हमें क्या बोला जाता है कि तुम इसे nested loop से बनाओ ठीक है? nested loop से बनाओ अब nested loop से हम इसे कैसे बनाएंगे तो nested loop से बनाने का मतलब है कि इसके अंदर एक और loop होना चाहिए तो उसे समझने के लिए मैं तुमें एक trick बताता हूँ वो trick यह है कि देखो बाहर एक loop रहेगा और बाहर वाले loop के अंदर एक और loop रहेगा ठीक है? तो बाहर जो loop रहेगा वो number of lines के लिए रहेगा ठीक है? पहले इस line के लिए फिर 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 इस line के लिए ठीक है और जो अंदर का लूप रहेगा वो क्या देखेगा वो देखेगा कि कितने बार प्रिंट करना है वो एक बार प्रिंट करेगा फिर वो दो बार प्रिंट करेगा फिर वो तीन बार प्रिंट होगा ऐसे करके ऐसे करके ठीक है तो ये काम करवाना है तो मैं तो इसको तो मैं हटाता हूं अभी अब शुरू करते हैं तो चलो for i in range अब range के अंदर कितने lines हैं आपर पांच lines तो मैं यहां पर one से लेकर five लिख दूँगा five ने लिखूंगा six लिखूंगा sorry ठेक है अब मेरे को तो एकट करके print करवाना है तो यहां पर मैं एक नया लूप लिखूंगा और यहां पर देखो मैंने तुम बताते हैं जब भी तुम nested loop यूज़ करो तो तुम्हें अलग-अलग variables का range अभी यहां पर जे कितने बार चलेगा ठेक है जे कितने बार चलाना है जे को कितने बार चलाना है पहली बार कितने बार चलाना है एक बार दूसरी बार कितने बार चलाना है दो बार ठेक है तीसरी तीसरे जब देखो आई में पहले one आएगा इस जगा पर आई जो है वह भुण हो गया ठिक है अभी क्या हो रहा है पर कि ए आई में नो जाएगा इस जग़ाबारॡ साफ स्फरीं होगा इस जग़ाबे गया है आई 4 हो जाएगा और इस जगह पे क्या होगा आई 5 हो जाएगा ऐसे चल रहा ही है ठिक है ना तो जब आई 1 है तो एक बार प्रिंट हो रहा है जब आई 2 है तो दो बार प्रिंट हो रहा है ठिक है आई 3 है तो तीन बार प्रिंट हो रहा है ठिक है तो यह करना है हमें ठिक है तो i क्या है? 1, ठीक है? तो एक बार print हो यह, हम यह चाहते है ना? तो हम यहाँ पर यह क्या करेंगे? हम यहाँ पर चलाएंगे 0 से लेकर i times ठीक है? यहाँ पर हम 0 से लेकर i times चलाएंगे और उसके बाद हम simply यहाँ पर लिख देंगे print star यह तो हमने कर दिया लेकिन हम सब जानते हैं कि यह लिखने के बाद print में अंदर खुद बखुद क्या होता है? automatically अंदर में end equals to backslash end होता है पहले से तो यह क्या होगा कि हमारा कोई भी line एक ही बार में चीजों को print करने नहीं देगा वो क्या करेगा? इसलिए हम मैं जब इसे run करूँ तो यह नीचे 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 होगा ठीक है? तो continuation नहीं आपाएगा लाइन का तो यहाँ पर मैं इसमें क्या करूँगा end equals to यह backslash end नहीं लगाँगा मैं कुछ नहीं लगाँगा यहाँ यहाँ तो एक space लगा सकता हूँ ठीक है? और यहाँ पर मैं एक print statement लिख देता हूँ यह मैं क्यों लिख रहा हूँ यहाँ पर ऐसा? बता दूँगा तो मैं कोई बात नहीं पहले अब मैं इसे output दिखा देता हूँ देखा, output सही हा रहा है Ja, 1,2,3,3,4,5 सही हा रहा है ठाएक है? तो यह मैंने क्यों किया? तो मानके चलता है कि मेरा 1 line को print कर रहे है इसससको print कर दिया मानके चलता है, इससस就 mengist अब क्या हूँ? 殿 स्लिकल्स to यह है ठाएक है? कुछ हो ही है तो अब क्या होगा कि यहीं से बाकि next line जो हो यहीं से चलू हो जाएगी ठीक है यह जो line वो यहीं से चलू हो जाएंगी तो वह नहीं चाहता हूँ जब यह इसका काम खतम हो गया तो एक बार नीचे आ जाए और नीचे आने के लिए मैंने print statement लिखा है और इसके अंदर कुछ नहीं लिखा है तो इसका मतलब यह है कि इसके अंदर अल्रेडी होता है न एंड is equals to backslash n तो इसमें भी है अल्रेडी तो वह मुझे लिखने की जरूत नहीं है अगर मैं लिखों तो वह दो बार हो जाएगा ठीक है दो लाइन नीचे चला जाएगा वह इसका यूज़ करके तुम और भी अपने बुक्स के पैटन्स को बना सकते हो बुक में तुम चेक करो तुम्हारे पास और भी पैटन्स होगे और solution भी होगा तुम्हारे पास और अगर तुम चाहते हो कि dedicated वीडियो में एक लेगा हूँ पैटन्स पे तो तुम कमेंट में ब पूरा का पूरा चैप्टर खतम करा दिया और अभी मुझे बहुत नीन दा रही है मैं अभी बिल्कुल से सोने जा रहा हूँ और कल मुझे एडिट करना होगा फिर कॉलेज भी है तो तुम लोग कैसे हो वह भी मुझे बता दिया करो और कुछ लोगों को जो लोग यहां प तुम्हें कुछ प्राब्लम वह थी तो दो सकते हो नीचे और डर लग रहा है तो भी बता दो क्यूंकि देखो जई में क्या कि क्या रहा है कि अगर तुम्हें यह करना है तो देखो तुम जई में पहले डिन से अबाव तुम्हारे लिए चीजे आसान हो जाएंगी लेकिन ये कब होगा? 12th के बाद तुम्हें इस चीज़ पर ध्यान देना है ठीक है तो बस तुम्हें ये कहना चाहरों कि मैं कि ज़्यादा डरो मत जही से अगर तुम्हें लग रहा है कि ये तुम्हें बसका बिलकुल नहीं है तो फिर भी थोड़ा बहुत पढ़ लो तुम्हें IIT जाना अगर नहीं हो पा रहा तो जाना दो फिर कोई दिक्कत नहीं है अभी बहुत सारी चीज़े हैं पता ही मैं अचानक रात को इन चीज़ों पर क्यों आ गया ठीक है कोई बात नहीं लेकिन चलो ठीक है अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में